Hello friends, welcome in our channel. जैसा कि आपको पता है कि हम कर रहे हैं एमसीक्यू polity के मोस्ट इंपोर्टेंट एमसीक्यू करेंगे। बहुत शानदार एमसीक्यू होने वाले हैं, सीधा डायरेक्ट पेपर में आने वाले एमसीक्यू हैं। आपके पेपर में संविधान वाले चैप्टर से या फिर polity वाले चैप्टर से क्वेश्चन गलत होगा ही नहीं अगर इस वीडियो सीरीज को आप देखोगे तो। और ये वीडियो सीरीज ऐसे ही नहीं बना रहा हूं बेटा, कहीं से नहीं बना रहा हूं, एक मोस्ट इंपोर्टेंट किताब है जिस किताब का नाम है पिनेकल। इस किताब का इंट्रोडक्शन देने की जरूरत नहीं है, पिनेकल बोल दिया इसका मतलब सब कुछ बोल दिया। प्रीवियस ईयर की खान है ये किताब। आपको दिखाई कैसे देती है वो एक बार दिखा देता हूं। चैप्टर वाइज अप्रोच है इस किताब में, चैप्टर वाइज बोलते हैं जिसको। पिनेकल सामान्य अध्ययन पैंसठ सौ प्लस सिक्स एडिशंस। इसका सॉल्यूशन polity का इस क्लास में हम करेंगे, यानी कि आने वाली बहुत सारी क्लासेस में हम पिनेकल पढ़ रहे होंगे और पिनेकल में हम polity पढ़ रहे होंगे। तो बहुत सारे बच्चे अगर पिनेकल खरीदना चाहते हैं तो इस किताब को लेकर आ सकते हैं, किसी भी स्टोर पर मिल जाएगी, ऑनलाइन भी अवेलेबल है। तो जल्दी से बच्चा पहला क्वेश्चन कर देंगे कि पहला क्वेश्चन क्या कहता है। आपकी स्क्रीन पर लगा रहा हूं पहला question, which of the following is the fundamental law of any country. ये बोल रहा है कि किसी भी कंट्री के, किसी भी देश के सबसे ऊंचे कानून क्या होते हैं। पूरा क्वेश्चन तुम पढ़ लेना क्या कह रहा है। एमटीएस 2023 थर्ड शिफ्ट में आया हुआ क्वेश्चन है। देखो अगर किसी भी देश की बात करें तो उसके जो बेसिक कानून होते हैं वो कहलाते हैं कॉन्स्टिट्यूशन, यानी कि संविधान, और यानी कि आंसर हो जाएगा संविधान। सबसे ऊपर कौन सा कानून होता है? आंसर आएगा संविधान होता है। और भारत का भी संविधान है और भारत का संविधान दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान है, इस बात की भी चर्चा आपको आनी चाहिए। और भारत का संविधान बना कब था? सर भारत का संविधान बना था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। और भारत का संविधान लागू कब किया गया? तो ये लागू किया गया 26 जनवरी 1950 को। ये क्वेश्चन आप याद रखना कि भारत का संविधान 1950 को 26 जनवरी को लागू किया गया था। और याद रखना भारत का संविधान संविधान सभा ने बनाया है, इस बात को याद रखेंगे। और संविधान सभा का गठन 1946 के कैबिनेट मिशन के आधार पर किया गया था, इन बातों को ध्यान रखेंगे। मैं आपको एक क्वेश्चन के साथ दो तीन क्वेश्चन बताऊंगा जो क्वेश्चन बहुत सारे इंपॉर्टेंट होंगे। तो किसी देश का सबसे ऊंचा संविधान क्या कहलाता है? किसी देश से सबसे ऊंचा संविधान कहलाता है, सॉरी ऊंचा कानून क्या कहलाता है? संविधान कहलाता है। इस बात की चर्चा दिमाग में रखना। उसके बाद भारत का संविधान कब बना? ये 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। और लागू कब हुआ? 26 जनवरी 1950 को। बना किस मिशन के तहत था? कैबिनेट मिशन 1946। संविधान सभा का गठन किया गया। उसके बाद आपका संविधान बनकर तैयार कब हुआ? 26 नवंबर को। आपको यह बताना है कि संविधान दिवस कब मनाया जाता है। तो अगला क्वेश्चन ले लेते हैं लाडू।
अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। इस क्वेश्चन को जल्दी से करने की कोशिश करेंगे बेटा, और जल्दी से बहुत शानदार तरीके से करेंगे। ऐसा निम्नलिखित व्यक्तियों में से किसे संविधान के दस्तावेज का मसौदा तैयार करने वाली संविधान सभा के कानूनी सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया था? आपसे पूछ रहा है कि भारतीय संविधान सभा का कानूनी सलाहकार कौन था। आपसे मैंने अभी बताया कि भारतीय संविधान संविधान सभा के द्वारा बनाया गया है और ये संविधान सभा कैबिनेट मिशन 1946 के अनुसार बनाई गई है। और इसी संविधान सभा का एक सलाहकार था, एक एडवाइजर था। उस एडवाइजर का नाम आपसे पूछेगा तो बी एन राव। क्या है बेटा? B N Rao. यहां आंसर नंबर डी बिल्कुल सही है। अगर भीमराव अंबेडकर की बात करें तो इन्हें आपके संविधान की जननी कहा जाता है। भारतीय संविधान की जननी या मां किसे कहते हैं? बी आर अंबेडकर को। भारतीय संविधान का निर्माता किसे कहते हैं? बी आर अंबेडकर को। और भारतीय संविधान का सलाहकार किसे कहते हैं? तब आंसर आपका बी एन राव रहने वाला है। इस बात की चर्चा आपके दिमाग में होनी चाहिए। भारतीय संविधान की बात करें तो भारतीय संविधान में मूल रूप से तीन सौ पचानवे आर्टिकल हैं, बारह अनुसूची हैं, बारह अनुसूची हैं, तीन सौ पचानवे आर्टिकल हैं। और भाग की बात करें तो मूल भागों की संख्या है बाईस। इन बातों की चर्चा दिमाग में होनी चाहिए। अनुसूची, अनु, अनुच्छेद कितने हैं और भाग कितने हैं। और बी एन राव को भारतीय संविधान का सलाहकार नियुक्त किया गया था। तो तीसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा। इस क्वेश्चन को भी बेटा जल्दी कर देंगे। भारतीय निम्न में से कौन सा शब्द भारतीय संविधान की मूल प्रस्तावना में नहीं है? डेमोक्रेटिक यानी कि लोकतांत्रिक, रिपब्लिक यानी कि गणराज्य, सेकुलर यानी कि धर्मनिरपेक्ष और सॉवरन यानी कि संप्रभु। ये आपसे पूछना क्या चाहता है? देखो, भारतीय संविधान में प्रस्तावना है, प्रेमबल है, पहली बात याद रखना। और ये प्रेमबल की जो भाषा है, ये भाषा हमने ली है कहां से? अमेरिका से। प्रेस प्रस्तावना की भाषा कहां से ली है? अमेरिका से यहां पर ली है। अब प्रस्तावना में बहुत सारे शब्द आते हैं, वो शब्द कुछ शब्द तो बाद में जोड़े गए हैं और कुछ शब्द पहले से थे। ये पहले वाला हिस्सा कौन सा नहीं है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। मूल प्रस्तावना का हिस्सा नहीं है। तो बेटा लोकतांत्रिक भी पहले से है, गणराज्य भी पहले से है और सौरन भी पहले से है। धर्मनिरपेक्ष बाद में जोड़ा गया। क्या जोड़ा गया? धर्मनिरपेक्ष बाद में जोड़ा गया। प्रस्तावना में आज तक एक ही संविधान संशोधन हुआ है, वो है बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के अनुसार। इसमें धर्मनिरपेक्ष शब्द को जोड़ा गया उन्नीस सौ छिहत्तर में। याद रख लेंगे, इन बातों को ध्यान रख लेंगे। आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, जल्दी से इस क्वेश्चन का निपटारा कर दें। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्न में से कौन से महान आदर्शों का उल्लेख है? प्रस्तावना की बात कर रहा है और उसमें भी आदर्शों के उल्लेख के बारे में बातें कर रहा है, तो जल्दी से बताएंगे। देखो बेटा मेरी बात सुनो, अगर आपसे पूछ ले कि भारतीय प्रस्तावना में कितने प्रकार के न्याय हैं, तो आंसर आएगा न्याय पूछ ले तो तीन। कौन कौन से न्याय हैं? एक तो सामाजिक न्याय, एक आर्थिक न्याय, सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय और एक आपका है आर्थिक और एक राजनीतिक। तो आपसे पूछ ले कितने प्रकार के न्याय हैं, तो तीन प्रकार के न्याय भारतीय संविधान की प्रस्तावना में दिए गए हैं। उसके बाद अगर आपसे पूछ ले कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार की आजादी है, फ्रीडम कितने प्रकार की है, तो पांच प्रकार की फ्रीडम है। वो फ्रीडम है कौन कौन सी? विचार की, अभिव्यक्ति की, विश्वास की, आस्था की और उपासना की। यानी कि महान आदर्शों की बात कर रहा है तो वो पांच प्रकार की जो आजादी है उसको टिक कर देंगे। तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में महान आदर्शों का उल्लेख, बी आंसर बिल्कुल बिल्कुल सही है। अभिव्यक्ति, विश्वास, आस्था और उपासना की स्वतंत्रता। याद रखेंगे पांच प्रकार की स्वतंत्रता है और तीन प्रकार के न्याय भारतीय प्रस्तावना में दिए गए हैं। और प्रस्तावना में एकमात्र संविधान संशोधन कब हुआ है यह आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करो पहले, उसके बाद इसका डिस्कशन करेंगे। क्वेश्चन कहता क्या है, निम्न में से क्या भारतीय संविधान का राजनीतिक दर्शन नहीं है? यानी कि भारतीय संविधान में ऐसी कौन सी बात है जो राजनीतिक विचारधारा को नहीं दर्शाती है? पहला ऑप्शन पढ़ के देखें, ऐतिहासिक रूप से वंचित समूह के प्रति संवेदनशील। ठीक बात है कि हम उन लोगों को या फिर जो ऐतिहासिक रूप से वंचित हैं उन लोगों को थोड़ा सा संवेदनशील उनके प्रति हम हैं, तो ये तो है, इसने नहीं पूछा है, जो जो है उनको टिक करो पहले। सामुदायिक मूल्यों के प्रति उदारवाद बिल्कुल हम हैं। धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यकों की आवश्यकता के प्रति संवेदनशील बिल्कुल हम हैं। बचा ऑप्शन नंबर डी कि हम एक सर्वनिष्ठ राष्ट्रीय पहचान बनाने के लिए प्रतिबद्ध नहीं है। तो बेटा हम तो अपने राष्ट्र की पहचान बनाने के लिए क्या है, डेडिकेटेड है, और ये बोल रहा कि नहीं है, यानी कि यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, डी है, बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, जल्दी से ये क्वेश्चन पढ़ो और आंसर दो। भारतीय संविधान निम्न में से किस शब्द का उल्लेख नहीं है? भारतीय संविधान में किस शब्द का उल्लेख नहीं है? अगर आप प्रस्तावना पढ़ रहे हैं, प्रस्तावना, तो प्रस्तावना में बहुत सारे शब्द दिए गए हैं, उनमें से एक शब्द है धर्मनिरपेक्ष, मैं आपको बता चुका हूं, यह जोड़ा गया। और गणतंत्र, हम भारत के लोग भारत को गणतंत्र फलाना ये आता है, गणतंत्र भी आता है। और समाजवाद, सोशलिस्ट, भारत एक ऐसा कंट्री है, समाजवादी कंट्री है ना, हम समाज के बारे में बात करते रहते हैं। तो धर्मनिरपेक्ष भी है, रिपब्लिक भी है, सोशलिस्ट भी है, कौन सा शब्द नहीं है? आंसर आएगा संघवाद शब्द भारतीय संविधान में उल्लेखित नहीं है। एक बात और ध्यान रखना, भारतीय संविधान में बजट नाम का कोई शब्द नहीं है। तो एक तो बजट शब्द भारतीय संविधान में नहीं है और साथ साथ संघवाद शब्द भी भारतीय संविधान में नहीं है। आगे चल रहे हैं, आगे बढ़ेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। भारत का मूल संविधान अंग्रेजी में किसके द्वारा लिखा गया था? देखो भारत का संविधान कब बना? 26 नवंबर उन्नीस को। बोलो हाँ या ना, बिल्कुल सही है। ये लागू कब हुआ? 26 जनवरी 1950 को। बोलो हाँ या ना। और ये कौन से मिशन के द्वारा तय किया गया था? कैबिनेट मिशन 1946 के द्वारा। लेकिन जब ये पूरा हुआ तो इसको लिखने का श्रेय किसे जाता है? अगर आपसे पूछे कि किस भाषा में लिखा गया है भारतीय संविधान, तो ओरिजिनल कॉपी इसकी इंग्लिश भाषा में लिखी गई है और इंग्लिश भाषा में लिखने का श्रेय जाता किसको है? प्रेम बिहारी रायजादा, यानी कि बी आंसर है। अगर यही आपसे पूछ ले हिंदी में किसने लिखा, तो वसंत, वसंत कृष्ण वैद्य, तो सी आंसर होगा अगर हिंदी में पूछेगा। ये बात आपको ध्यान रखनी है, रखनी है और रखनी है। तो याद रख लेंगे किसके हाथों से लिखा, प्रेम बिहारी रायजादा इंग्लिश में, और वसंत कृष्ण वैद्य ने इसको हिंदी में ड्राफ्ट किया था। इस बात को चर्चा आपके दिमाग में हो जानी चाहिए। आगे चलेंगे और अगला क्वेश्चन आपसे तैयार करने की सोचेंगे। निम्नलिखित में से कौन ऐसा व्यक्ति है जो दस्तावेज का मसौदा तैयार करने वाली संविधान सभा का मुख्य प्रारूपकार था? आपसे क्या पूछ रहा है? ड्राफ्टमैन था, मुख्य ड्राफ्टमैन कौन था, चीफ ड्राफ्टमैन कौन था इनमें से? देखो मेरी बात सुनो, अगर आपसे पूछ ले ड्राफ्टिंग कमेटी का अध्यक्ष कौन है, प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन है, उस समय आंसर आएगा बी आर अंबेडकर। कौन आएगा? B R Ambedkar. लेकिन अगर ये पूछ ले चीफ ड्राफ्ट्समैन कौन था, तब इसका आंसर बी आर अंबेडकर ना होकर आपका एस एन मुखर्जी होगा। तो क्या होगा आंसर इसका? एस एन मुखर्जी इसका सही आंसर यहां पर होगा। अगर मैं बात करूं वसंत वैद्य कृष्ण की, तो हिंदी में इन्होंने क्या लिखा था? भारतीय संविधान लिखा था। आपसे पूछे प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन है? बी आर अंबेडकर। और प्रारूप समिति में कितने मेंबर थे? आंसर आ जाएगा सात। और आपको कमेंट बॉक्स में यह बताना है कि प्रारूप समिति के एकमात्र मुस्लिम सदस्य कौन थे, इस बात की चर्चा आपको आनी चाहिए। तो बेटा चीफ ड्राफ्ट्समैन अगर आपसे पूछ ले तो एस एन यहां पर सही आंसर होने वाला है। क्या आंसर होने वाला है? एस एन कृष्ण इसका सही, बिल्कुल सही आंसर होने वाला है। एक मिनट, एक मिनट, इसको एडजस्ट कर लेते हैं। यहां तक हमने पढ़ लिया है। आठवां क्वेश्चन, नौवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, इसको जल्दी से करने की कोशिश करेंगे। भारतीय राज्यों के संघ के अर्थ में निम्न में से कौन सी कथन गलत है? मैं आपको बता रहा हूं, देखो भारत राज्यों का एक संघ है। आर्टिकल संख्या कौन सा कहता है? पहला। भारत में जितने भी राज्य हैं, जैसे हरियाणा है, पंजाब है, बिहार है, गुजरात है, राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, गोवा है, सारे जितने भी राज्य हैं ये भारत से अलग नहीं हो सकते हैं। पहली बात, ये भारत से अलग नहीं हो सकते हैं। अगर आज हरियाणा चाहे भारत से अलग होना तो वो अलग नहीं हो सकता। क्यों अलग नहीं हो सकता? क्योंकि भारत के जितने भी राज्य हैं वो किसी एग्रीमेंट के साथ भारत से नहीं जुड़े हुए हैं, वो भारत का एक अंग है। तो देख लेते हैं कौन सी बात करेक्ट है। ये बातें ध्यान रखना जो मैंने बताई, भारत राज्यों का एक संघ होगा और चाहकर भी कोई राज्य भारत से अलग नहीं हो सकता है। तो देख लेते हैं भारत में कौन सी बात गलत पूछा है उसने, ना, तो ठीक बातों को छांट लेते हैं। पहला ऑप्शन पढ़ना, सुविधा के अनुसार देश के विभिन्न राज्यों में विभाजित किया गया है, यानी कि बिल्कुल किया गया है देश को विभाजित।
अगला है, संघ शामिल होने के लिए एक समझौते का परिणाम था। भारतीय संघ जिसमें शामिल होने के लिए जो आपके राज्य हैं, ये क्या है, क्या है राज्य, एक क्या समझौते का परिणाम है? बिल्कुल गलत बात है। तो यही आंसर हो जाएगा कि कौन सी गलत बात है कि जो राज्य जुड़े हैं भारत में वो एक समझौते से जुड़े हैं, तो वो समझौते से नहीं जुड़े हैं ना, तो ये बात गलत हो जाएगी। तो आपका आंसर बी यहां पर बिल्कुल सही होने वाला है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा है, एक बार करने की कोशिश करें, उसके बाद मैं बताता हूं भाई। निम्नलिखित में से किसने सुलेख शैली में मूल भारतीय संविधान को हिंदी में लिखा है? अभी पीछे बता के आया था, जल्दी से आंसर कर देंगे। देखो इंग्लिश की बात करें तो प्रेम बिहारी राय ज्यादा, इंग्लिश की बात करें तो प्रेम बिहारी राय ज्यादा, हिंदी की बात करें तो वश, वसंत कृष्ण वैद्य, और अगर फूल पत्ती छापने की बात करें तो नंदलाल बोस। तो प्रेम बिहारी ज्यादा, राय ज्यादा और वसंत कृष्ण ने लिखा है। तो आंसर आ जाएगा, हिंदी के लिए पूछ रहा है तो आंसर नंबर सी बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, भारतीय संविधान का जो स्ट्रक्चर है काफी हद तक किस अधिनियम से मिलता है? आप याद करना इन बातों को जो मैं बता रहा हूं। देखो भारतीय संविधान दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान है और इस संविधान को लिखने के लिए या बनाने के लिए हमने अलग-अलग देश से प्रेरणा ले रखी है। क्या ले रखी है? प्रेरणा ले रखी है, अलग-अलग देश से एक्सपीरियंस किया है। जैसे कि अगर आपसे पूछे मूल अधिकार किस देश से लिए हैं तो यूएसए से लिए हैं। अगर आपसे पूछे कर्तव्य कहाँ से लिए हैं तो रूस से, यूएसएसआर से लिए हैं। अगर आपसे पूछ ले डीपीएसपी कहाँ से ली है तो आयरलैंड से हमने ली है। इस बात को ध्यान रखना। अगर राष्ट्रपति का पद पूछे तो यूएसए से लिया है, जज इत्यादि पूछे तो यूएसए से लिया है। अगर आपसे वोर पूछ ले कि राष्ट्रपति को हटाना और राष्ट्रपति को हटाने के साथ साथ जजों को हटाने की प्रक्रिया भी हमने यूएसए से ली है। और अगर आपसे पूछे संघवाद कहां से लिया है तो भारत में संघवाद हमने कनाडा से लिया है। लेकिन भारतीय संविधान का सबसे ज्यादा हिस्सा किस चीज से कॉपी है, वही बात आपसे पूछ रहा है कि काफी हद तक मिलता है, तब आंसर आ जाएगा भारतीय शासन अधिनियम 1935। इसके अनुसार भारतीय संविधान का ज्यादातर हिस्सा कॉपी किया गया है, यानी कि ज्यादातर हिस्सा हमने कॉपी किया है ब्रिटेन के संविधान से, क्योंकि 1935 का अधिनियम अंग्रेज लेकर आए थे भारत में, और अंग्रेज लेकर आए थे तो वो कॉपी किया गया, कॉपी मान लो या फिर उसमें से जो अच्छी बातें थी वो छांट कर हमने यहां पर लिख ली हैं। तो ब्रिटेन से क्या क्या लिया गया, कोई बता सकता है? ब्रिटेन से हमने संसद लिया है, संसद है ना, संसद के साथ साथ कानून कैसे बनाए जाएंगे, विधि निर्माण की प्रक्रिया भी हमने ब्रिटेन से ली है, और एकल नागरिकता, सिंगल सिटीजनशिप हमने ब्रिटेन से ली है। इन बातों को ध्यान रखना, इन बातों को याद रखना। आगे बढ़ लेते हैं बेटा, तो इसका आंसर 1935 होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, बारहवें नंबर का क्वेश्चन, भारतीय संविधान सभा द्वारा संविधान कब अपनाया गया था?
तो अपनाया गया 1950 में, बना कब? उन्नीस सौ उनचास, 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान लागू किया गया था, इस बात को ध्यान रखना। और बना कब? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, और 26 नवंबर को ही भारत में संविधान दिवस मनाया जाता है। इस बात की चर्चा दिमाग में होनी चाहिए। बारहवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा। अगला है, निम्न में से किसने उद्देश्य प्रस्ताव को पेश किया और बाद में भारतीय संविधान की प्रस्तावना के रूप में ग्रहण किया गया? अगर आपसे देखो एक क्वेश्चन पूछे कि भारतीय संविधान सभा किस उद्देश्य प्रस्ताव से मिलती है, सॉरी किस कौन से प्रस्ताव से मिलती है, तो आंसर आएगा उद्देश्य प्रस्ताव। और ये उद्देश्य प्रस्ताव नेहरू जी ने क्या है, नेहरू जी ने रखा था। उद्देश्य प्रस्ताव 13 दिसंबर 1946 को रखा गया था नेहरू के द्वारा। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? नेहरू, बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। भारतीय संविधान सरकार की प्रणाली एक साथ संप्रभुत्व, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य है। तो भारत में कैसा, कैसी संविधान सरकार है? देखो भारत में प्रेसिडेंशियल सरकारें होती हैं, सॉरी प्रेसिडेंशियल नहीं होती हैं, गलत बता दिया मैंने। भारत में पार्लियामेंट्री होती हैं। कैसी होती हैं? पार्लियामेंट्री सरकारें होती हैं। आगे चलेंगे, पढ़ लेंगे। देखो जब गणतंत्र दिवस का समारोह होता है तो ये होता है 26 जनवरी को। आपसे पूछ रहा है जब गणतंत्र दिवस का समारोह की एंडिंग होती है, समावन, अ, समापन होता है, तो इस समारोह को क्या कहते हैं? तो इस समारोह को कहते हैं द बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी। याद रखना, इस बात को पूछा जाता है। भारतीय संविधान में राष्ट्रपति भवन, सॉरी मैं क्या बोल रहा हूं कि बीटिंग द स्ट्रीट यहां पर सही आंसर होगा। सभी देशों का अपना क्या होता है? कौन से ऐसे इनमें से देश हैं जिनका अपना संविधान होता है? तो लोकतांत्रिक देश जितने भी होंगे उनका अपना एक संविधान होगा। और दुनिया में सबसे बड़ा लिखित संविधान भारत का है। और भारत का संविधान किस मिशन के तहत बनाया गया है, ये क्वेश्चन आप कमेंट बॉक्स में छापते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, इसको जल्दी से करें। निम्न में से कौन सी भारतीय संविधान सभा की एक एक विशेषता नहीं है? आपसे ये पूछ रहे हैं यूनिटरी फीचर्स नहीं है भारतीय संविधान का, यूनिटरी फीचर्स नहीं है भारत सरकार का, ये आपको बताना है। जल्दी से बताएं। इनमें से सभी के सभी यूनिटरी फीचर हैं, इनमें से एक नहीं है, वो क्या है? तो इनमें सिंगल सिटीजनशिप नहीं है। अगला क्वेश्चन पूछ लेंगे, ध्यान से पढ़ लेंगे जल्दी जल्दी। कौन सा भारतीय संविधान की संघीय विशेषता नहीं है? संघीय विशेषता संघीय विशेषता तो सारी की सारी ये संघीय विशेषता है ही। इनमें से अगर संघीय विशेषता की बात करें तो ऑल इंडिया सर्विस यहाँ पर संघीय विशेषता नहीं है और सारी संघ को रिप्रेजेंट करने वाली विशेषताएं हैं। आगे चलेंगे, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। निम्न में से किसने भारतीय संविधान को अर्ध संघीय यानी कि क्वासी फेडरल बताया था? किसने बताया था? तो केसी वेयर ने भारत के संविधान को क्वासी फेडरल बताया था। क्वासी फेडरल का मतलब है कि भारतीय संविधान थोड़ा सा केंद्र सरकारों की तरफ झुका होता है, इसलिए इसको क्वासी फेडरल बताया गया है केसी वेयर के द्वारा। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के संदर्भ में कौन सी कथन सही है? कौन सा कथन सही है इनमें से जल्दी से बता दें, बहुत बढ़िया तरीके से आपको आना चाहिए। देखो पहला पढ़ो, भारतीय संविधान ने राष्ट्रीय मंडलों की सदस्यता उन्नीस सौ सैंतालीस में ली थी, बिल्कुल गलत, ये उन्नीस सौ उनचास में ली गई है। भारतीय संविधान ने जनवरी में राष्ट्रीय गान को अपनाया, तो राष्ट्रीय गान कब अपनाया गया? आपको बता दूं कि बिल्कुल सही बात है, राष्ट्रीय गान अपनाया गया था 1950 को, याद रखेंगे। और सी ऑप्शन पढ़ लो, राष्ट्रीय गीत भी 1950 में अपनाया गया था, तो ये 48 वाला भी गलत है। और राष्ट्रीय ध्वज उन्नीस सौ सैंतालीस में अपनाया गया था, ये भी बात गलत है। तो आंसर नंबर बी बिल्कुल सही है कि राष्ट्रीय गान और राष्ट्रीय गीत 1950 में अपनाए गए हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान सभा में महिलाओं की संख्या कितनी थी? आंसर आएगा महिलाओं की संख्या आपका 15 थी। आपको यह बताना है कि कमिश्नरी स्टेट से कितने सदस्य आते थे भारतीय संविधान में। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, 22वां क्वेश्चन है, भारतीय संविधान सभा में सदन समिति के अध्यक्ष कौन थे? आपसे पूछ रहे हैं सदन समिति के अध्यक्ष कौन थे? सदन समिति के अध्यक्ष, यहां पर आपका आंसर बताना है, सदन समिति के अध्यक्ष। देखो अगर आपसे पूछे संघीय समिति के अध्यक्ष, संघीय समिति के या संघीय संविधान के संविधान संघीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? आंसर आएगा नेहरू। एक क्वेश्चन हो गया। दूसरा क्वेश्चन पूछेगा प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? आपका आंसर आएगा वल्लभ भाई पटेल। मौलिक अधिकारों के लिए कौन थे? वल्लभ भाई पटेल। और प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तब आपका आंसर आ जाएगा बी आर अंबेडकर। लेकिन अगर आपसे पूछ ले संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे, आंसर आएगा राजेंद्र प्रसाद। अगर आपसे पूछे तदर्थ झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे, आंसर आएगा राजेंद्र प्रसाद। अगर आपसे पूछे झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे, तब आंसर आएगा जेबी कृपलानी। लेकिन आपसे ये पूछ रहा है हाउस कमेटी के अध्यक्ष कौन थे, आंसर आएगा बी पट्टाभि सीतारमैया। इसका सही आंसर है, बिल्कुल बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, एक नंबर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, जो कृष्ण स्वामी अय्यर थे वो भारतीय संविधान के किस सभा के अध्यक्ष थे? आपसे पूछ रहा है कि किस सभा के अध्यक्ष थे कृष्ण स्वामी अय्यर, आंसर आएगा ए, साख समिति यानी कि क्रेडिशियल कमेटी के अध्यक्ष थे। कुछ कमेटियों के अध्यक्ष मैं पीछे बता चुका हूं बेटा बोल के, उस चीजों को लिख लिया करो, काम आ जाएंगी। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, भारतीय संविधान, भारतीय संविधान सभा को भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस की किस धारा द्वारा मान्यता दी गई थी? तो बेटा बहुत सारी धाराएं हैं संविधान आपके आज़ादी अधिनियम में, उसमें से आठ नंबर की जो धारा थी वो संविधान सभा को मान्यता प्राप्त करती है। लास्ट क्वेश्चन आज की स्क्रीन पर यह रहा, जो आपके जीवी मावलंकर हैं भारतीय संविधान सभा के किस समिति के अध्यक्ष थे? जल्दी से आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर बी है, कमेटी ऑन द फंक्शंस. तो कमेटी ऑन द फंक्शंस इसके थे। मैंने बहुत सारी कमेटी आज करा दी है। क्वेश्चन में आपसे क्या पूछ रहा है, छब्बीसवें क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि संविधान सभा का जो दसवां सत्र था वो कब आयोजित किया गया है। तो आपसे पूछ रहा है कि दसवां सत्र कब आयोजित किया गया संविधान सभा का। दसवें सत्र की बात करें, अगर हम बात करें तो टोटल हमारे संविधान सभा में जो है उन्नीस सौ छियालीस से संविधान सभा काम कर रही है कैबिनेट मिशन से, और कैबिनेट मिशन जैसे ही आया था तो उसके संविधान बनने तक ग्यारह सेशन हुए थे। कितने सेशन हुए हैं? ग्यारह। तो आपसे पूछ रहा है कि दसवां सेशन कब हुआ, तो बेटा दसवां सेशन आपका छह से लेकर सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास तक, ये आप याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे, कई बार पूछा है। तो आपसे अगर ये पूछ ले कि पहली बैठक कब हुई, तो नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुई थी पहली बैठक। पहली बैठक कब हुई? नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। और इसी पहली बैठक में अस्थायी तौर पर डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को अध्यक्ष चुना गया था। उसके बाद दूसरी बैठक आपसे पूछ ले तो वो हुई ग्यारह दिसंबर को। इस ग्यारह दिसंबर वाली बैठक में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को हमारे संविधान सभा का परमानेंट अध्यक्ष चुना गया था। और उसके बाद तीसरी बैठक अगर आपसे पूछ ले तो वो हुई तेरह दिसंबर को। तो ये याद रखना, नौ दिसंबर, ग्यारह दिसंबर और तेरह दिसंबर। तेरह दिसंबर की जो तीसरी बैठक थी, इस बैठक में नेहरू जी ने उद्देश्य प्रस्ताव को क्या किया था, पेश किया था, और इसी उद्देश्य प्रस्ताव से हमारी प्रस्तावना बनी है। तो ये बात याद रखना, दसवां सेशन छह से सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास के बीच हुआ। टोटल ग्यारह सेशन हुए थे। कैबिनेट मिशन से भारतीय संविधान सभा बनी थी और पहली बैठक, दूसरी बैठक और तीसरी बैठक से जो मैंने आपको बातें बताई वो बातें भी आपके पेपर में आती हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा कि जल्दी से इसका आंसर दे दें बेटा, बहुत बढ़िया। निम्न में से कौन उन्नीस सौ छियालीस में मद्रास निर्वाचन क्षेत्र से संविधान सभा का हिस्सा बने थे? आप जल्दी से मेरे को बताने की कोशिश करेंगे कि इसका सही आंसर क्या है। जल्दी से बताओ बेटा इसका आंसर सही क्या है। तो मैं आपको बता दूं, अम्मू स्वामीनाथन जो है मद्रास से चुने गए थे। अगर मैं आपको बताऊं, देखो भारतीय संविधान सभा कब बनी, उन्नीस सौ छियालीस में बनी। इसमें टोटल कितने व्यक्ति चुने जाने थे, तो आप हेडिंग लगाएंगे तीन सौ नवासी व्यक्ति इसमें चुने जाने थे। अब तीन सौ नवासी में से जो दो सौ बानवे व्यक्ति थे, दो सौ बानवे व्यक्ति थे, वो आते थे बेटा आपके प्रोविंस से। कहाँ से आते थे? प्रोविंस से आते थे, ब्रिटिश राज से आते थे। और अगर मैं आपसे बात करूं, तिरानवे व्यक्ति जो यहाँ थे वो देसी रियासतों से आते थे, प्रिंसी स्टेट से आते थे, और चार व्यक्ति यहाँ पर कमिश्नरी स्टेट से आते थे। तो याद रखना, इनमें से जो सारे व्यक्ति चुने गए थे उनमें से मद्रास से कौन चुने गए थे? अम्मू स्वामीनाथन। और आपसे ये भी पूछेगा टोटल कितने व्यक्ति थे? तीन सौ नवासी व्यक्ति। आपसे ये भी पूछेगा कि प्रोविंस से कितने व्यक्ति थे? दो सौ बानवे व्यक्ति। देसी रियासतों से कितने व्यक्ति थे? तो आंसर आएगा तिरानवे व्यक्ति। और आपसे पूछ ले कमिश्नरी स्टेट से कितने व्यक्ति थे, तो आंसर आएगा चार। कमिश्नरी स्टेट उस समय कौन कौन सी थी? तो आंसर आएगा आपका कमिश्नरी स्टेट उस समय दिल्ली, कुर्ग, बलूचिस्तान और एक अजमेर। अजमेर, बलूचिस्तान, कुर्ग और आपका क्या है? दिल्ली। ये कमिश्नरी स्टेट थी चार, याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे। टोटल व्यक्ति मैंने बता दिया आपको, और अम्मू स्वामीनाथन मद्रास से चुने गए थे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा कि भारतीय राज्य के राज्यपाल को नियुक्त करने के लिए संविधान में कितनी आयु निर्धारित है? तो आंसर आएगा पैंतीस वर्ष। तो पैंतीस वर्ष आयु होनी चाहिए आपका राज्यपाल बनने के लिए। अब राज्यपाल को नियुक्त करने का काम कौन करता है? राज्यपाल को नियुक्त करने का काम करते हैं अपने प्रेसिडेंट। इस बात को याद रखना कि जो राज्यपाल होता है वो आपके राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पर यानी कि प्लेजर पर काम करता है, मर्जी पर काम करता है। इन बातों को आप ध्यान रखें। पैंतीस साल की उम्र उसकी होती है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा कि कि संविधान सभा में कुल तीन सौ नवासी सदस्य से जिनमें देसी रियासतों से कितने आते थे। या आपसे ये पूछ रहा है कि रियासतों से कितने आते थे। अभी मैंने बताया तीन सौ नवासी टोटल सदस्य हैं और उनमें से दो सौ बानवे सदस्य कितने? दो सौ बानवे सदस्य ब्रिटिश प्रांत से आते थे और तिरानवे सदस्य कहाँ से आते थे बेटा? प्रिंसली स्टेट से आते थे और चार कमिश्नरी स्टेट से आते थे। वो देसी रियासतों से पूछ रहा है तो आंसर आ जाएगा तिरानवे। बिल्कुल सही आंसर होना चाहिए आपका। देख लिया करो, ऐसे क्वेश्चन पेपर में बहुत फंसते हैं। उसके बाद संविधान सभा के सदस्यों ने संविधान सभा पर कब साइन किए थे? ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया है कि संविधान सभा के सदस्यों ने संविधान के ऊपर कब साइन किए। देखो अगर आपसे पूछे आपका संविधान कब बनकर तैयार हो गया था तो छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। लागू कब किया गया? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू किया गया था। और ये बनकर कब तैयार हुआ? ये बनकर लाडू तैयार हुआ छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। लेकिन अंतिम बार जब साइन हुए तो वो तारीख कौन सी थी? वो तारीख थी अंतिम बैठक चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। याद रख लेंगे, चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को साइन हुए हैं। एसएससी इसी बात को सही मानता है। उसके बाद उन्नीस सौ छियालीस में निम्न में से किस किसे भारतीय संविधान सभा का अंतरिम अध्यक्ष यानी कि टेम्परेरी अध्यक्ष किसे चुना गया था? अभी मैंने आपको बताया कि कैबिनेट मिशन भारत आया उन्नीस सौ छियालीस में, इलेक्शन हुए उन्नीस सौ छियालीस में और तीन सौ नवासी व्यक्तियों को चुना गया। पहली बैठक हुई, कब हुई? नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को पहली बैठक। और इसी पहली बैठक में एक बूढ़े व्यक्ति को, जो सबसे बूढ़ा व्यक्ति था, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, इनको एक टेम्परेरी अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। इस बात की चर्चा मैं कर चुका हूं, तो आंसर आ जाएगा बी, बिल्कुल सही है, Sachchidananda Sinha is the right answer. यहां पर आगे बढ़ते हैं।
आगे ध्यान से पढ़ लेंगे बेटा, निम्न में से किसने भारतीय संविधान को, संविधान की प्रस्तावना को भारतीय संविधान की राजनीतिक कुंडली के रूप में वर्णित किया है? ऐसा कौन सा इनमें से व्यक्ति है जो भारतीय संविधान की प्रस्तावना को क्या बोलता है, भारतीय संविधान की राजनीतिक कुंडली बोलता है? तो मैं आपको ये बता दूं, इस क्वेश्चन का आंसर जो होने वाला है इकतीस का जो आंसर होने वाला है बत्तीस है, सॉरी क्वेश्चन नंबर बत्तीस, इसका आंसर बी है के एम मुंशी, यानी कि कन्हैयालाल मणिकलाल मुंशी ने यह बोला है कि भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है, इस प्रस्तावना में भारतीय संविधान की राजनीतिक कुंडली झलकती है। इस बात की चर्चा आपको आनी चाहिए। कल मैंने क्वेश्चन कराया था कि भारतीय संविधान को क्वासी फेडरल किसने कहा है, ये क्वेश्चन आप कमेंट बॉक्स में जरूर डाल दें कि किसने कहा था। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह है कि भारतीय संविधान में पहला संविधान सभा चुनाव कब हुआ था? भारतीय संविधान सभा का पहला चुनाव, देखो कैबिनेट मिशन आया 1946 में और चुनाव भी दिसंबर 1946 तक निमट गए थे। आंसर आएगा 1946 इज द राइट आंसर. अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, मोतीलाल नेहरू और बाकी के आठ कांग्रेस नेताओं ने किस वर्ष भारतीय संविधान का प्रारूप तैयार किया गया था? देखो भारतीय संविधान का प्रारूप मोतीलाल नेहरू जी ने तथा उनके द्वारा आठ कांग्रेस के नेताओं ने पहले ही मिलकर उसका मसौदा तैयार कर लिया था। तो आपसे पूछ रहे कब किया, तो ये आंसर आएगा 1928 में उन्होंने ऐसा किया था। इस बात की चर्चा आपके दिमाग में हो जानी चाहिए, 1928 मोतीलाल नेहरू। तो अब आज की क्लास में देखते हैं बेटा सोर्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, कि भारतीय संविधान के कौन-कौन से सोर्सेज हैं जो आपको पेपर के लिए याद करने हैं, किस-किस देश से भारतीय संविधान में प्रेरणा ली गई है या कौन से देश से हमने अच्छी बातें सीखी हैं, अपने संविधान में उनको ऐड किया है, ये बातें आपके पेपर में पूछते हैं। तो देखते हैं बेटा पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा कि directive principle of state policy हमने कहां से अडॉप्ट की है, जल्दी से बताएं इसका क्या आंसर होने वाला है। Directive principle of state policy हमने कहां से अडॉप्ट की है, ये जल्दी से आप बता देंगे। बहुत बढ़िया तरीके से बताएं बेटा। देखो मेरी बात सुनो, अगर आपसे पूछे यूनाइटेड किंगडम यानी कि हमने ब्रिटेन से क्या लिया है, तो ब्रिटेन से हमने लिया है एकल नागरिकता, हमने ब्रिटेन से ली है, संसद प्रणाली हमने ब्रिटेन से ली है, और कानून कैसे बनाए जाते हैं ये भी हमने ब्रिटेन से ही सीखा है। तो याद हो जाएगा ब्रिटेन से हमने क्या क्या सीखा। ब्रिटेन से हमने सिंगल नागरिकता यानी कि सिंगल सिटीजनशिप, संसद प्रणाली, विधि निर्माण की प्रक्रिया हमने कहां से ली है, हमने यूके से यहां पर ली है। उसके बाद अगर आयरलैंड से बात करें तो आयरलैंड से हमने डीपीएसपी ली है। क्या ली है? डीपीएसपी। और अगर रूस की बात करें तो रूस से हमने क्या लिया है बेटा, रूस से हमने लिया है ड्यूटीज, फंडामेंटल ड्यूटीज। और याद रखना इसका आंसर डीपीएसपी पूछ रहा है तो बिल्कुल बी आंसर है, यानी कि हमने आयरलैंड से क्या ली है, डीपीएसपी ली है आयरलैंड से। और अगर आपसे बात करें डीपीएसपी भारतीय संविधान के भाग नंबर कौन से में आती है, चार में आती है। आर्टिकल संख्या 36 से लेकर इक्यावन तक आपके क्या हैं, डीपीएसपी भारतीय संविधान में दिए गए हैं, जो कि हमने आयरलैंड के संविधान से ली है। आयरलैंड ने इसी को अपनाया है, कहां से, स्पेन से। याद रखना, ध्यान रखना।
अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा कि मार्शल लॉ की अवधारणा जो मूल अधिकारों को प्रतिबिंबित करती है, ये हमने किस देश से ली है? इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में छापेंगे, इसका आंसर मैं नहीं करा रहा हूं। एक क्वेश्चन तो कमेंट बॉक्स में आप भी लिखें। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, भारतीय संविधान में वर्णित मूल कर्तव्य कहां से लिए गए? बिल्कुल बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, मूल कर्तव्य कहां से लिए गए हैं? मूल कर्तव्य देखो ऑप्शन नंबर ए है, अगर आपसे यूएसए के बारे में पूछे तो यूएसए से हमने लिए हैं फंडामेंटल राइट, क्या लिए हैं? एफ आर फंडामेंटल राइट। अगर आपसे फ्रांस से पूछ ले तो फ्रांस से हमने लिया है आपका गणतंत्र, यानी कि आपका रिपब्लिक सिस्टम हमने कहां से लिया है? फ्रांस से लिया है रिपब्लिक सिस्टम। और अगर बात करें कनाडा, कनाडा से हमने लिया है संघ, संघ लिया है हमने कनाडा से। और अगर आपसे रूस से पूछ ले तो मौलिक कर्तव्य जो फंडामेंटल ड्यूटी है वो हमने कहां से ली है? रूस से। तो आंसर नंबर डी यहां पर बिल्कुल करेक्ट होने वाला है। तो बहुत बढ़िया तरीके से आप पढ़ रहे हैं बेटा। अगर आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें प्लीज, वीडियो को लाइक जरूर कर दें। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, जल्दी से इसको करने की कोशिश करेंगे। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार किस देश से लिए गए हैं? मौलिक अधिकारों की बात कर रहा है वो, वो मौलिक अधिकारों की बात कर रहा है। तो मैंने आपको जल्दी जल्दी से बताया था, देखो ध्यान से, अगर आपसे पूछे कि मौलिक अधिकार कहां से लिए हैं तो आंसर आएगा हमने लिए हैं अमेरिका, यानी कि द यूएसए से हमने मौलिक अधिकारों को लिया है। रूस से हमने क्या लिया है? फंडामेंटल ड्यूटीज को लिया है। जापान से हमने लिया है विधि को कैसे मेंटेन किया जा सकता है, और ऑस्ट्रेलिया से हमने समवर्ती सूची ली है। इस बात को ध्यान रख लेना, ध्यान रखना। आगे पढ़ते हैं बेटा, उनतालीसवां क्वेश्चन द बेस्ट क्वेश्चन है, यहां से अगर आप करना चाहें बहुत बढ़िया क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में उपराष्ट्रपति का पद हमने कहां से लिया? उपराष्ट्रपति का पद हमने कहां से लिया है? देखो ध्यान से, अगर फ्रांस के बारे में पूछेगा तो हमने फ्रांस से लिया है रिपब्लिक सिस्टम। अगर यूनाइटेड किंगडम के बारे में पूछे तो वाइस प्रेसिडेंट का जो पद है हमने यहीं से लिया है। आयरलैंड से पूछे तो आपका डीपीएसपी हो जाएगा, और जापान से पूछे तो विधि को कैसे एस्टेब्लिश किया जाता है, मेंटेन किया जाता है, वो जापान से लिया है। आपसे यहां पर पूछा है उपराष्ट्रपति, यानी कि answer number B United State of America यहां पर आपका सही आंसर होने वाला है। उसके बाद चालीसवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, भारतीय संविधान में विधि के समक्ष सभी समान होंगे, यानी कि भारतीय संविधान में समता का अधिकार दिया है बेटा, राइट ऑफ इक्वलिटी दिया है, और ये राइट ऑफ इक्वलिटी हमने किस देश से लिया है, ये आंसर आप जल्दी से बता दें। और राइट ऑफ इक्वलिटी हमने कहां से लिया है? ब्रिटेन से। और राइट ऑफ इक्वलिटी कौन से आर्टिकल में आता है? चौदह से लेकर अठारह आर्टिकल तक ये आता है, इस बात को ध्यान रखें। और या इक्वलिटी बिफोर लॉ एक आर्टिकल पूछे तो इक्वलिटी बिफोर लॉ के लिए आर्टिकल संख्या 14 यहां पर आपको देखने को मिलेगा। तो बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं बेटा, ध्यान से सुन लो और करते जाओ, यही आना है पेपर में, गारंटी है मेरी।
एक संसदीय लोकतंत्र है जो खालिस्तान वेस्टमिंस्टर मॉडल पर आधारित है। इंडियन जो पार्लियामेंट्री डॉक्यूमेंट डेमोक्रेसी सिस्टम है वो वेस्टमिंस्टर मॉडल पर आधारित है। ये मॉडल किस देश का है ये आपसे पूछ रहा है, ये मॉडल किस देश का है? तो मैं आपको बता दूं ये जो मॉडल है ये यूनाइटेड किंगडम का मॉडल है। इस बात की चर्चा सी एच एस एल 2023 का क्वेश्चन है, लेटेस्ट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जाता है। उसके बाद भारतीय संविधान में रिपब्लिक अवधारणा कहाँ से ली है? मैं बार बार बताता हूँ बेटा, रिपब्लिक अभी बार बार पाँच छह में बता चुका हूँ। ये हमने ली है कहाँ से? ये हमने ली है फ्रांस से। कहाँ से ली है? हमने फ्रांस से इसको अडोप्ट किया है। याद हो जाएंगे बेटा बिल्कुल बहुत बढ़िया तरीके से। उसके बाद भारतीय संविधान में संविधान संशोधन की अवधारणा कहाँ से ली है? देखो संविधान संशोधन की बात कर रहे हैं, जल्दी से। ऑस्ट्रेलिया से हमने क्या लिया? समवर्ती सूची। कनाडा से हमने क्या लिया? संघ लिया है। जर्मनी से हमने संविधान संशोधन, जर्मनी से हमने क्या लिया? संविधान संशोधन लिया है। और साउथ अफ्रीका से हमने क्या लिया? सॉरी, जर्मनी से हमने आपातकाल लिया है और साउथ अफ्रीका से हमने संविधान संशोधन की प्रक्रिया ली है। संविधान संशोधन किस आर्टिकल के तहत किए जाते हैं? आर्टिकल संख्या तीन सौ अड़सठ। संविधान संशोधन भारतीय संविधान के किस भाग में आते हैं? तो भाग नंबर ट्वेंटी इसके लिए चर्चा करता है, इस बात को ध्यान रखना। तो भाग नंबर ट्वेंटी आपका क्या है? संविधान संशोधन से रिलेट करता है। आर्टिकल संख्या तीन सौ अड़सठ संविधान संशोधन की बात करता है और संविधान संशोधन की ये जो प्रक्रिया है ये हमने अडोप्ट की है किस देश से? साउथ अफ्रीका से। याद हो जाएंगे बिल्कुल बहुत बढ़िया तरीके से। चौवालीसवां क्वेश्चन है, आज की स्क्रीन का सबसे लास्ट क्वेश्चन है। जल्दी से बताएं भारतीय संविधान का निम्न में से कौन सा उपबंध कनाडा से लिया गया है? बेटा कनाडा की बात कर रहे हैं, कनाडा की बात कर रहे हैं, कनाडा की बात कर रहे हैं, जल्दी से बताओ। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखो रिपब्लिक की बात आ जाए तो फ्रांस से लिया है, मैंने आपको बताया था रिपब्लिक फ्रांस से लिया है। इंडिपेंडेंट ऑफ जुडिशरी यानी कि न्यायालय जो होंगे वो आजाद होंगे अपने फैसले लेने में, यह हमने यूएसए से लिया है, यूएसए से लिया है। और अगर मैं बात करूं आपकी कॉन्सेप्ट ऑफ कॉन्करेंट लिस्ट, ये हमने ऑस्ट्रेलिया से लिया है। बचा आपका क्या? Advisory jurisdictions of supreme court, यानी कि सुप्रीम कोर्ट जो होता है वो परामर्श दे सकता है, ये उसकी एक शक्ति है। ये हमने कहां से लिया बेटा?
मैं तो पिनेकल की किताब खरीद लिए। इस क्लास में हम बात करने वाले हैं पिनेकल के एमसीक्यू की, जो अलग अलग पेपर्स में आए हैं एसएससी के लिए। तो आज बात करेंगे अनुच्छेद और अनुसूची की। अगर बेटा आपने ये चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को लाइक करके जरूर जाएं। तो पहला क्वेश्चन आपके इक्यावनवा, यानी कि पचास क्वेश्चन हम कर चुके हैं लाडू इस सीरीज में। इक्यावनवा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा। इक्यावनवें क्वेश्चन में क्या कहना चाहता है कि which of the following articles of Indian constitution, Indian constitution का वो कौन सा आर्टिकल है जो गवर्नर को अपॉइंट करता है, चीफ मिनिस्टर्स, जो गवर्नर होता है वो चीफ मिनिस्टर को अपॉइंट करता है और चीफ मिनिस्टर की की सलाह पर जो गवर्नर होता है वो मनी मिनिस्टर्स को अपॉइंट करता है। ये बात आप जल्दी से बताएं। पहला क्वेश्चन यहां से देख लें, समझ लें कि आपसे अगर पूछा जाए क्या भारत में जो मुख्यमंत्री होता है वो अपॉइंटेड होता है या फिर इलेक्टेड होता है, तो आंसर आना है आपका कि वो अपॉइंटेड होता है। जितने भी मिनिस्टर्स होते हैं, मंत्री होते हैं, वो भी अपॉइंटेड होते हैं, पहली बात। अब मुख्यमंत्री को कौन अपॉइंट करता है? आंसर आएगा गवर्नर, यानी कि राज्यपाल इनको अपॉइंट करता है। ये क्वेश्चन आपका हो जाएगा। अब मंत्रियों को, किसी राज्य के मंत्रियों को कौन अपॉइंट करता है? सर मुख्यमंत्री की सलाह पर राज्यपाल उनको अपॉइंट करता है। ये कौन सा आर्टिकल ऐसा है? ये आर्टिकल संख्या एक सौ चौसठ ऐसा कहता है। अगर आपसे पूछे राज्यपाल किस आर्टिकल में है, आंसर आएगा एक सौ तिरसठ आर्टिकल में राज्यपाल का पद दिया गया है। इन बातों को अब राज्यपाल को कौन नियुक्त करता है? तो राज्यपाल को नियुक्त करने का काम हमारा राष्ट्रपति करता है, प्रेसिडेंट करता है। ये आर्टिकल संख्या एक सौ तिरसठ कहता है कि एक राज्य का एक राज्यपाल होगा जिसको राष्ट्रपति अपॉइंट करेगा, नियुक्त करेगा, और राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पर रहता है। जब चाहे तब चाहे राष्ट्रपति राज्यपाल को क्या है अब उसके पद से हटा सकता है, याद रखेंगे। तो पहला क्वेश्चन इक्यावनवां क्वेश्चन हो गया। आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन लगा रहा हूं। भारतीय संविधान में निम्न में से कौन सा अनुच्छेद सांसद, संसद को सशस्त्र बलों, अर्धसैनिक बलों, पुलिस बलों और खुफिया एजेंसियों के समान बलों के सदस्यों के मूल अधिकारों को थोड़ा सा काटने और छांटने का अधिकार देता है? यानी कि एक बात बताओ, जो आम नागरिकों के अधिकार हैं, क्या पुलिस वालों के भी वही अधिकार होंगे? क्या वो सेना वालों के भी वही अधिकार होंगे? नहीं सर, उन लोगों के कुछ अधिकार काट लिए जाते हैं या उन लोगों के अधिकार थोड़े से अलग होते हैं आम जनता से। ये कौन सा आर्टिकल कहता है? आर्टिकल संख्या 33 ऐसा कहता है कि सशस्त्र बलों, पुलिस बलों और खुफिया एजेंसियों के जो समान अधिकार, मूल अधिकार होंगे, उनको थोड़ा सा हम क्या कर सकते हैं, उनको थोड़ा सा हम एडजस्ट कर सकते हैं, रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं। ध्यान रखें, आर्टिकल संख्या 33 ऐसा बोलता है। आगे चलेंगे, बात हुई थी यहां पर, देखो इस, इस क्वेश्चन में कुछ सीख लो कि बात हुई थी यहां पर मूल अधिकारों की। मूल अधिकारों की बात करें, फंडामेंटल राइट्स की बात करें, आर्टिकल्स सॉरी भाग नंबर 3 में आपके फंडामेंटल राइट दिए गए हैं और ये फंडामेंटल राइट आर्टिकल संख्या 12 से लेकर 35 तक होते हैं। इन बातों पर आपको चर्चा आनी चाहिए। मूल अधिकार किस देश से लिए गए हैं, तो मूल अधिकार यूएसए से लिए गए हैं। इस बात की चर्चा आपको आनी ही आनी चाहिए। आर्टिकल संख्या या फिर क्वेश्चन संख्या तिरपनवा आपकी स्क्रीन पर लगवा दिया है बेटा, जल्दी से इसको करने की कोशिश करें। भारतीय संविधान में कौन सा अनुच्छेद राज्य के अधीन नियोजन के मामलों में सभी नागरिकों को समान अवसर प्रदान करता है? देखो जो नौकरियां होती हैं, अपॉर्चुनिटीज होती हैं उनमें समान कानून लागू होंगे, यानी कि सबको एक जैसा अवसर प्रदान करना लोक नियोजन में। कौन सा आर्टिकल है? आर्टिकल संख्या 16 ऐसा कहता है। अब आर्टिकल संख्या 16 ये कहता है कि सबको समान अवसर प्रदान किए जाएंगे। आर्टिकल संख्या अगर 17 की बात करें तो बेटा अनटचेबिलिटी का अंत किस आर्टिकल के तहत? 17 के आर्टिकल के तहत, और किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। आर्टिकल संख्या 15 कहता है। और अगर पूछें आर्टिकल संख्या 18 तो किसी भी टाइटल, टाइटल का अंत करवाता है कि अपने नाम के साथ कोई व्यक्ति टाइटल यूज नहीं कर सकता, ये आर्टिकल संख्या 18 कहता है। याद हो जाएगा क्या? बिल्कुल, बहुत बढ़िया। तो इसका आंसर हो जाएगा आर्टिकल संख्या 16। चौवनवा क्वेश्चन देख लेते हैं, आपकी स्क्रीन पर आगे है। भारत के संविधान के अनुच्छेद 361 के अनुसार निम्न में से कौन सा अपने पद की शक्तियों का प्रयोग व कर्तव्यों का पालन किसी भी अदालत के प्रति उत्तरदायी नहीं होता? यानी कि इनमें से ऐसा कौन सा व्यक्ति है जो किसी न्यायालय के प्रति रिस्पॉन्सिबल या फिर उसके प्रति उत्तरदायी नहीं होता है। देखो, अगर मैं आपको बात बताऊं कि राज्यपाल, राज्यपाल, राज्यपाल और आपका जो प्रेसिडेंट होता है भारत में, ये अपने पद के दौरान किसी न्यायालय को जवाब देने के लिए उत्तरदायी नहीं होते हैं। आर्टिकल संख्या 361 ऐसा कहता है कि ना तो राज्यपाल और ना ही प्रेसिडेंट अपने पद के दौरान किसी न्यायालय में कोई भी बात हो जाए उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं की जा सकती, वो किसी न्यायालय के लिए उत्तरदायी नहीं होंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, इसका सही आंसर है बेटा, याद रखें। आगे पूछ रहा है भारतीय संविधान में किस अनुसूची में दल बदल कानून दिए गए हैं। दल बदल का मतलब है कि कुछ लोग अपने जीतने के बाद लालच में पार्टियां बदल लेते थे और ये पार्टियां बदली जाती थी। तो एक आर्टिकल आया या एक अनुसूची आई भारत में, उस अनुसूची का नाम है 10वीं अनुसूची। तो 10वीं अनुसूची में दल बदल कानून के बारे में दिया गया है। अब ये 1900 कब, कब लागू की गई थी? ये बावनवें संविधान संशोधन 1985 से लागू की गई थी। दल बदल कानून कौन सी अनुसूची में आते हैं? तो 10वीं अनुसूची में आते हैं। इस बात की चर्चा आपको आनी ही आनी चाहिए। अगर मैं आपसे पूछूं भारतीय संविधान में पहले कितनी अनुसूची थी? 8। आज कितनी अनुसूची है? सर 12 अनुसूची आपको देखने को यहां पर मिलती हैं। याद हो जाएगा, बहुत अच्छे तरीके से याद हो जाना चाहिए। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाएगी? तो भारतीय प्रधानमंत्री की, देखो अगर आपसे पूछ ले कि भारत का प्रधानमंत्री इलेक्टेड होता है या फिर अपॉइंटेड होता है, आंसर आएगा ये अपॉइंटेड यानी कि नियुक्त होता है। इसको नियुक्त करने का काम कौन करता है? तो भारत के जो प्रेसिडेंट हैं, राष्ट्रपति हैं, वो इसको नियुक्त करते हैं। और कौन सा आर्टिकल यहां है? आर्टिकल संख्या 75 इसके बारे में चर्चा करता है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 36 से इक्यावन, 36 से इक्यावन कौन सा यहां पर संबंध किस चीज से संबंधित है? देखो अगर बात करें यहां पर फंडामेंटल राइट की, मूल कर्तव्यों की बात करें तो मूल कर्तव्य बेटा आपके आर्टिकल संख्या 36 से लेकर इक्यावन तक मूल कर्तव्य आते हैं। मूल कर्तव्य कौन से देश से लिए गए हैं? तो रूस से लिए गए हैं। और मूल कर्तव्यों की सॉरी मूल कर्तव्य यहां आंसर नहीं आएगा, सॉरी मैंने गलत बता दिया थोड़ा सा। यहां पर आएगा आपका डीपीएसपी। क्या आएगा? डीपीएसपी आएगा, 36 से इक्यावन आर्टिकल। डीपीएसपी और डीपीएसपी किस देश से लिए गए हैं बेटा? आयरलैंड से लिए गए हैं। इस बात की चर्चा आपको आनी चाहिए। राज्य के नीति निर्देशक तत्व आपके आर्टिकल संख्या 36 से इक्यावन। अगर कर्तव्य की बात मैंने आपको बताई थी, आर्टिकल संख्या इक्यावन ए में कर्तव्य आते हैं और कर्तव्य किस देश से लिए गए हैं बेटा? हमने रूस से उनको अडॉप्ट किया है। इस बात की चर्चा दिमाग में होनी चाहिए। तो ये आंसर हो जाएगा आपका राज्य के नीति निर्देशक तत्व, यानी कि डी आंसर बिल्कुल सही है। उसके बाद अट्ठावनवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लेख है कि भारत में राज्य क्षेत्र के सभी दीवानी और न्यायिक उच्चतम न्यायालय की सहायता के साथ किए जाएंगे? यानी कि जितने भी यहां पर भारत के क्षेत्र में जितने भी आपके सिविल मामले हैं या फिर जुडिशियल मामले हैं वो सुप्रीम कोर्ट के अंतर्गत आते हैं। ये आपका आर्टिकल संख्या 144 कहता है, इसका आंसर 144 यहां पर होगा। आर्टिकल संख्या 143 क्या कहता है कि राष्ट्रपति सलाह ले सकता है, किससे? सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले सकता है अगर वो किसी भी मामले को जांचना चाहे या उस, उसको किसी चीज की सलाह लेनी हो तो सुप्रीम कोर्ट से राष्ट्रपति सलाह ले सकता है, आर्टिकल संख्या 143। लेकिन राष्ट्रपति उस सलाह को मानने के लिए बाध्य नहीं होगा। अगला क्वेश्चन आप जल्दी से कर दें, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य विधानमंडल के संबंध में मंत्रियों के अधिकारों को या उससे संबंधित है? मंत्रियों के अधिकार से संबंधित यहां पर कौन सा आर्टिकल आपको दिखाई दे रहा है? तो मैं आपको बता दूं, जो मंत्री होते हैं उनके अलग से अधिकार होते हैं, वो आर्टिकल संख्या 177 ऐसा कहता है कि मंत्रियों के कुछ अलग से अधिकार होंगे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, जल्दी से करने की कोशिश करें। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 44 का क्या उद्देश्य है यहां पर रहने वाला है, जल्दी से आपको बताएं। पहला ऑप्शन देखें कि ऐतिहासिक रुचि और स्मारकों की सुरक्षा, ये आर्टिकल संख्या उनचास में आता है बेटा कि हम प्रत्येक स्मारक की सुरक्षा करेंगे। अगला है, जल्दी से बताएं कि राज्य की सार्वजनिक सेवा और न्यायपालिका को अलग करना, ये आर्टिकल संख्या 50 में आता है, याद रखेंगे। अगला अगर पूछे पर्यावरण की रक्षा सुधार करना, ये आर्टिकल संख्या सैंतालीस में आता है। और अगर मैं आपसे बात करूं राज्य के एक समान नागरिक सुरक्षा प्रदान करना, ये आर्टिकल संख्या 44 में आता है। तो आंसर नंबर डी बिल्कुल यहां पर सही होने वाला है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, आर्टिकल संख्या एक सौ उनचास किस चीज से संबंधित है? तो मैं आपको बता दूं कि भारत में ऑडिट करने के लिए, सारे खर्चे को मेंटेन करने के लिए कि भारत में एक पद है जिसको हम कैग कहते हैं, और कैग के कर्तव्य और कार्य होते हैं, और यही आपका आंसर है। आर्टिकल संख्या 148 से 151 तक कैग आता है और उनचासवें आर्टिकल में उस कैग की कर्तव्य और शक्तियों के बारे में दर्शाया जाता है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, जल्दी से करने की कोशिश करें। भारत के संविधान के अनुच्छेद एक में क्या आता है, एक सौ उनतीस आर्टिकल में क्या आता है, जल्दी से जवाब देने की कोशिश करेंगे। देखो मैं आपको बताऊं कि सारे के सारे जो कोर्ट होते हैं, जो नी-, सुप्रीम कोर्ट से नीचे वाले जो कोर्ट होते हैं वो सुप्रीम कोर्ट के आदेश मानते हैं। सुप्रीम कोर्ट का हर एक फैसला रिकॉर्ड किया जाता है, सुप्रीम कोर्ट के हर एक फैसले को सबूत के तौर पर यूज किए कर सकते हैं। और इसी ऐसे, ऐसा न्यायालय जिसके फैसले कोई अन्य कोर्ट माने, ऐसा न्यायालय जिसके फैसले रिकॉर्ड किए जाएं, ऐसा न्यायालय जिसके फैसलों को सबूत के तौर पर यूज किया जा सकता है, वो न्यायालय आपका अभिलेख न्यायालय कहलाता है, कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड कहलाता है। तो एक सौ उनतीस आर्टिकल में यही कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट एक प्रकार का कोर्ट न्यायालय है, यानी कि सॉरी कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड है, यानी कि अभिलेख न्यायालय इसको कहते हैं। तो ये आंसर बिल्कुल सही है। एक सौ बासठ क्वेश्चन, एक सौ तिरसठ क्वेश्चन आप समझ सकते हैं, जल्दी से बताएं। आर्टिकल संख्या उनतीस और तीस में क्या दिया गया है बेटा, बहुत ही शानदार तरीके से आप बता देंगे, बहुत ही बढ़िया, जल्दी से आप बताएं, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार क्वेश्चन है। देखो डी ऑप्शन देखेंगे, धर्म की आजादी हमें पच्चीस से अट्ठाईस तक मिलती है, तो ये ऑप्शन नहीं हो सकता। राइट ऑफ इक्वलिटी हमें चौदह से लेकर अट्ठारह तक मिलती है, तो सी भी आंसर नहीं हो सकता। राइट ऑफ फ्रीडम हमें बीस, उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर हमें कहां तक मिलती है, बाईस तक मिलती है। और कल्चरल या शिक्षा की सांस्कृतिक की आजादी जो हमें है वो उनतीस और तीस में मिलती है। तो आंसर आपका क्या रहेगा, ए आंसर बिल्कुल यहां पर सही रहने वाला है। बिल्कुल बहुत बढ़िया तरीके से बेटा सीख रहे होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब आप कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, भारतीय संविधान का खाली स्थान भारतीय नागरिकों को मौलिक कर्तव्यों की परिभाषा के बारे में बताता है। देखो अगर बात करें कि भारतीय संविधान जब बना तो मौलिक कर्तव्य कितने थे, आंसर आएगा एक भी नहीं। एक भी नहीं था तो बाद में जोड़े गए, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़े गए, उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़े गए, सरवण सिंह समिति के अध्य-, अ, परामर्श पर इनको जोड़ा गया था। आज मौलिक कर्तव्यों की संख्या कितनी है, ग्यारह है। और मौलिक कर्तव्य किस देश से लिए गए हैं, रूस से लिए गए हैं। और मौलिक कर्तव्य कौन से भाग में आते हैं, तो भाग नंबर चार में आते हैं। और मौलिक कर्तव्य किस आर्टिकल में आते हैं, आर्टिकल संख्या इक्यावन ए मौलिक कर्तव्यों के बारे में बात करता है। तो इतनी बातें आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, जल्दी से लाडू बताएंगे जून दो हज़ार तेईस तक हमारे संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं। जल्दी से इस क्वेश्चन का जवाब कमेंट बॉक्स में बता दें। देखो अगर आपसे पूछे भारतीय संविधान में मूल अनुच्छेद कितने हैं, तीन सौ पिचानवे हैं। अगर भारतीय संविधान में अनुसूची पूछे तो बारह हैं। भारतीय संविधान में भाग पूछे तो मूल अधिकारों की संख्या, सॉरी मूल भागों की संख्या बाईस है और टोटल भाग पच्चीस हो गए हैं। आपसे अनुसूची पूछी है तो अनुसूची भारतीय संविधान में बारह है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद ग्राम पंचायतों के गठन के बारे में बात करता है। देखो अगर बात करें तो भारतीय संविधान बना तो क्या पंचायतें भारतीय संविधान में इंक्लूड की गई थी? बिल्कुल नहीं। भारतीय संविधान में एक प्रावधान है डीपीएसपी जो भाग नंबर चार में आता है, और डीपीएसपी में आर्टिकल संख्या चालीस है जो पंचायतों की बात करता है। तो आर्टिकल संख्या चालीस पंचायतों के बारे में बात करता है और ये आर्टिकल संख्या चालीस भारतीय संविधान में गांधीवाद यानी कि गांधी की सोच को दर्शाता है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा सिक्सटी सेवन, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 में कौन सा खंड है जो भारतीय संपूर्ण राज्य क्षेत्र को उसमें भारत में भ्रमण करने की आजादी आपको कौन सा अनुच्छेद देता है? तो भारतीय कौन सा ऐसा है? तो आंसर आएगा इसका कि भारत में जो सी है, सी क्लॉज जो है वो भ्रमण करने की आजादी देता है। तो 19 ए में आप बोलने की आजादी प्रदान करते हैं, झंडा फहराने की आजादी, अभिव्यक्ति की आजादी, न्यूज छापने की आजादी, अखबार छापने की आजादी, इंटरनेट की आजादी 19 ए में है। 19 बी की बात करें तो आप कोई भी पार्टी बना सकते हैं। 19 सी की बात करें तो आप कोई भी, सॉरी, दूसरे में आएगा सभा कर सकते हैं, तीसरे में आप कोई भी पार्टी बना सकते हैं, और 19 डी में आएगा आप पूरे भारत में कहीं भी भ्रमण कर सकते हैं। तो इसका आंसर बेटा सी आंसर बिल्कुल सही रहने वाला है। बिल्कुल बहुत बढ़िया तरीके से अगला क्वेश्चन कर देंगे। भारत के संविधान में कौन सा अनुच्छेद प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल का प्रावधान करता है? यानी कि ये पूछ रहा है कि राज्यपाल किस आर्टिकल में आता है। देखो राज्यपाल को नियुक्त कौन करता है? तो राष्ट्रपति नियुक्त करता है। राज्यपाल किसी राज्य का पहला व्यक्ति होता है। राज्यपाल किसी राज्य को केंद्र से मिलाने का काम करता है। और राज्यपाल किस आर्टिकल में आता है? आर्टिकल संख्या एक सौ तिरपन, इसका बिल्कुल सही आंसर यहां पर होने वाला है। आर्टिकल क्वेश्चन नंबर 69 कर देंगे। भारत के संविधान में कौन सा अनुच्छेद का संबंध संघ व राज्य क्षेत्र से है? देखो बेटो आप बात करो भारत में भाग नंबर एक राज्य क्षेत्र की बात करता है। भाग नंबर एक में एक से चार आर्टिकल यहां पर दिए गए हैं, तो आंसर आएगा एक से चार आर्टिकल भारत में किसी राज्य क्षेत्र की बात करते हैं, इस बात को ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कौन सा अनुच्छेद यह आदेश देता है कि राज्यपाल को कलात्मक तथा ऐतिहासिक रुचि के प्रत्येक स्मारक या स्थान की रक्षा करनी चाहिए? राज्यपाल को नहीं, राज्य को किसी भी स्मारक की रक्षा करनी चाहिए। मैंने आपको बताया कि उनचास की टिकट काटो और लाल किला जाओ। अब आर्टिकल संख्या उनचास में स्मारक की बात है, यानी कि ऐतिहासिक बिल्डिंगों की बात की गई है। इस बात की चर्चा आपके दिमाग में आनी चाहिए। आर्टिकल संख्या उनचास इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके समक्ष ये रहा, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों या सिद्धांतों में निम्न में से कौन सी बात सही नहीं है? देखो पुरुषों के और स्त्रियों के रोजगार के बारे में बात करता है, बिल्कुल करता है। पुरुष महिला और पुरुषों दोनों की वेल्थ के बारे में बात करता है, बिल्कुल सही है। समान नागरिक केवल पुरुषों के लिए समान कार्य और समान सुनिश्चित करना, देखिए केवल पुरुषों की बात नहीं करता, यही बात गलत है, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर नंबर सी बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद सभी बच्चों को छह वर्ष की आयु पूरा करने तक आपकी बाल्य अवस्था की देखभाल और शिक्षा का प्रधान प्रावधान करता है? तो कौन सा आर्टिकल है इसमें? आर्टिकल संख्या 45, याद रखेंगे बेटा, ध्यान रखेंगे। आर्टिकल संख्या 40 में क्या है ये आप कमेंट बॉक्स में बताने की कोशिश करेंगे।
भारतीय संविधान निम्न में से कौन सा अनुच्छेद जबरन श्रम को प्रतिबंधित करता है, ये शोषण को रोकता है? देखो, शोषण के विरुद्ध अधिकार आता है आर्टिकल संख्या 23 और 24 में। शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार आर्टिकल संख्या 23 और 24 में है। और आर्टिकल संख्या जो 23 है वो बाल श्रम को रोकने की कोशिश करता है। याद रखेंगे इस बात को, ध्यान रखेंगे इस बात को। अगला क्वेश्चन है चौहत्तरवां, इस क्लास का चौबीसवां क्वेश्चन है बेटा, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य के नीति निर्देशक में गांधीवाद की बात करता है? मैंने अभी बताया, इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में डाल देंगे कि सर इसका आंसर ये है। ये लास्ट क्वेश्चन मैं बता चुका हूं, कहीं ना कहीं इसका आंसर आप जल्दी से बता दें। आज की वीडियो आपको कैसी लगी ये भी प्रक्रिया आप कमेंट में दें। आपको, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं बेटा, इस चैनल पर सिर्फ और सिर्फ मैं क्वेश्चनिंग कराऊंगा, इस चैनल पर कुछ भी बातें नहीं होंगी। हम अगर पंद्रह मिनट पढ़ेंगे तो सिर्फ पंद्रह मिनट पढ़ाई की बातें होंगी, कोई शेरो शायरी नहीं या कोई भी मतलब ऐसी बातें नहीं जो आपका टाइम वेस्ट कराएं। आपको मोटिवेशन करने के लिए एनर्जी हमेशा बनी रहेगी। मैं govind sharma आपका एक बार फिर से दिल से स्वागत करता हूं। अगर आपने चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज लाडू इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले। बहुत सारा बढ़िया बढ़िया कंटेंट इस चैनल पर डालने वाला हूं, थ्योरी भी डालूंगा। फिलहाल पेपर नजदीक है इसलिए मैं पिनेकल को सोल्व करवा रहा हूं। तो जय हिंद, जय Bharat, signing off govind sharma. Hello friends, welcome in our channel. जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है pinnacle general study 6500 plus TCS MCQ, यानी कि ये बुक अपने आप में एक बेहतरीन बुक है। अगर आपने ये बुक अब तक नहीं खरीदी है तो प्लीज़ इस बुक को आप खरीद लें, ऑनलाइन भी मिल जाएगी और हर एक शॉप पर यह किताब मिलती है। एक बेहतरीन किताब है और इसी किताब में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, उन्हीं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में हम polity की बात कर रहे हैं। polity में हम अब तक 75 क्वेश्चन कर चुके हैं और एक क्वेश्चन के साथ मैं एक दो क्वेश्चन और बताता हूं, तो आप बहुत सारे क्वेश्चन यहां से सीख पाते हैं। तो चलिए आज की क्लास में चलते हैं। हम भारतीय संविधान के प्रमुख आर्टिकल, अनुसूची, भाग और सूचियों से जो क्वेश्चन आते हैं उनके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो आज की क्लास बहुत बेहतरीन क्लास होने वाली है। तो बच्चा अगर आप इस चैनल पर आ ही गए हैं तो इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब करना न भूलें। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के किस अनुच्छेद के तहत मातृत्व अवकाश पर एक कामकाजी महिलाओं को नियोक्ता के सभी मातृत्व लाभ प्राप्त करना चाहिए? यानी कि आपसे पूछ रहा है कि कौन सा आर्टिकल आपको ये बताता है कि जब कोई महिला प्रेग्नेंट होती है उसको उस समय लीव यानी कि छुट्टी दी जानी चाहिए, अवकाश दी जाना चाहिए। देखो अगर बात करें डीपीएसपी की तो डीपीएसपी किस देश से लिए गए हैं? आंसर आ जाएगा आयरलैंड से लिए गए हैं। डीपीएसपी किस भाग में आते हैं? तो भाग नंबर 4 में आते हैं। डीपीएसपी कौन से आर्टिकल से कौन से आर्टिकल में आते हैं? तो आर्टिकल संख्या 36 से लेकर 51 तक आते हैं। तो बेटा अगर आपसे पूछे मातृत्व लीव कौन से आर्टिकल में आती है तो आर्टिकल संख्या 42 यहां पर बिल्कुल सही रहने वाला है। अगर आर्टिकल संख्या 44 की बात करें तो यूनिफॉर्म सिविल कोड यहां पर आपको दिया जाना चाहिए, इस बात की आप ध्यान रखें। आर्टिकल संख्या 44 और 42 मोस्ट इंपोर्टेंट है, यहां से आप पढ़ सकते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, जल्दी से इस क्वेश्चन का जवाब देने की कोशिश करेंगे।
जल्दी से जवाब दो इस क्वेश्चन का। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद कहता है माता पिता या जो उनके रखवाले हैं छह वर्ष से चौदह वर्ष तक की आयु वाले जो बच्चे हैं उनको शिक्षा का अवसर प्रदान करें। ये एक कर्तव्य है भारतीय माता पिताओं का। देख लेंगे, बात सुन लेंगे। अगर आपसे पूछे कि कितने कर्तव्य हैं, ग्यारह। कर्तव्यों को कब जोड़ा गया, तो आपका बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया था बेटा। किस समिति की सिफारिशों पर जोड़ा गया था? स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशों पर जोड़ा गया था, याद रख लेंगे। उनमें से अगर मैं बात करूं छह साल से चौदह साल के बच्चों को प्राथमिक अनिवार्य शिक्षा देने का जो कर्तव्य है माता पिता का, वो आता है कर्तव्य संख्या ग्यारह के अंदर। तो ग्यारह से बन जाएगा इक्यावन ए, यानी कि पूरे सारे कर्तव्य कहाँ आते हैं? आर्टिकल संख्या इक्यावन ए में, और इक्यावन ए में भी ग्यारहवा, ग्यारहवा का मतलब क्या हो जाएगा? के हो जाएगा, यानी कि ए आंसर बिल्कुल यहाँ पर सही है। आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में ये बता दें कि मौलिक कर्तव्य किस देश से प्रेरित हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, जल्दी से इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करें बेटा, बहुत शानदार क्वेश्चन यहाँ पर आपको दिया गया है। एक्स और वाई एक रेस्तरां में काम कर रहे हैं, लेकिन उन्हें समान काम के लिए असमान वेतन मिलता है। राज्य नीति निर्देशक सिद्धांतों में कौन सा अनुच्छेद समान रूप से काम करने के लिए प्रावधान करता है? जल्दी से आप बताएं। एक काम के लिए एक वेतन दिया जाना चाहिए। भारत में ये आर्टिकल संख्या कौन से में दिया गया है? मैं आपको बता दूं, डीपीएसपी में यह बात बोली गई है। आर्टिकल संख्या कौन सा है? आर्टिकल संख्या उनतालीस यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। आर्टिकल संख्या उनतालीस कहता है कि समान काम समान वेतन दिया जाना चाहिए, और आर्टिकल संख्या उनतालीस ही कहता है कि सबको मुफ्त कानूनी सहायता भी प्रदान की जानी चाहिए। अगर मैं बात करूं आर्टिकल संख्या चालीस की, तो आर्टिकल संख्या चालीस में पंचायतों के प्रावधान के बारे में कहता है। तो आर्टिकल संख्या उनतालीस और साथ साथ आप चालीस बिल्कुल यहां पर याद रखेंगे अच्छे तरीके से। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, सेवेंटी नाइन क्वेश्चन करने की कोशिश करो। सरकारी योजना प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का उद्देश्य किसानों के लिए फसल बीमा सेवाएं उपलब्ध कराना है। इस प्रकार की सरकारी प्रयास भारतीय संविधान नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत आते हैं। किस नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत ये बात आती है कि हमें फसलों को बचाना चाहिए या फिर हमें खेती में एक साइंटिफिक अप्रोच प्रयोग करनी चाहिए? जल्दी से आप बता दें तो मैं आपको बता दूं कि अड़तालीस आर्टिकल संख्या अड़तालीस ये कहता है कि हमें कृषि में कृषि में साइंटिफिक अप्रोच या फिर पशुपालन में साइंटिफिक अप्रोच को बढ़ावा देना चाहिए। यानी कि राज्य ऐसी नीतियां बनाएगा जिसमें कृषि का विकास हो सके, पशुपालन का विकास हो सके। तो आर्टिकल संख्या यहां पर अड़तालीस बिल्कुल सही रहने वाला है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, जल्दी से इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करें।
पूर्ण असमानता असंभव है, इसलिए भारतीय संविधान में समानता के अधिकार को आ, से संबंधित है और कानून की समान सुरक्षा उचित वर्गीकरण के अधीन है। यानी कि कौन सा आर्टिकल ये कहता है कि भारत में समानता का अधिकार दिया गया है, कौन से अनुच्छेद में? तो आर्टिकल संख्या 14 ये कहता है कि विधि के समक्ष सभी समान होंगे। किसके? विधि यानी कि कानून के समक्ष सभी समान होंगे। आर्टिकल संख्या 15 ये कहता है कि किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। आर्टिकल संख्या 16 ये कहता है नौकरियों में कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। आर्टिकल संख्या 13 कहता है कि यहाँ पर जुडिशियल रिव्यू ले सकता है आपका कौन? सुप्रीम कोर्ट, अगर फंडामेंटल राइट से कुछ छेड़छाड़ी हो तो। अगला क्वेश्चन है इक्यासीवा क्वेश्चन, जल्दी से इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करेंगे। भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में सहकारी समितियों के गठन का उल्लेख है? तो सहकारी समितियों के गठन का उल्लेख पूछ रहा है आपसे, कौन से आर्टिकल में यहाँ पर दिया गया है, जल्दी से बता दें आप। बहुत बढ़िया तरीके से अगर मैं बात करूं तो उन्नीस सी, आर्टिकल संख्या उन्नीस सी में यह प्रावधान है कि हम आजाद हैं किसी भी सरकारी समिति को बनाने के लिए। तो आर्टिकल संख्या उन्नीस सी आपको जल्दी से बताना कि आर्टिकल संख्या उन्नीस ए में कौन-कौन से प्रावधान दिए गए हैं, आप जल्दी से इसको कमेंट बॉक्स में बताएं। अगला क्वेश्चन है, जल्दी से इसको करने की कोशिश करेंगे बेटा। एक पिता अपने नौजवान बेटा तथा उसके मित्रों को ये बता रहा है कि भारत में जो सांस्कृतिक विरासत है उसके बारे में बता रहा है, तो ये किस अनुच्छेद के मौलिक कर्तव्य के प्रचार के लिए संबंधित है, या वो व्यक्ति ये प्रचार कौन से मौलिक अधिकार का कर रहा है, ये आपको जल्दी से बताना है। देखो इसका आर्टिकल संख्या आ जाएगा इक्यावन का एफ। इक्यावन एफ में आपका ये है कि हमें अपनी संस्कृति को बचाकर रखना चाहिए या अगली पीढ़ी तक बचाकर रखना चाहिए, तो इक्यावन ए एफ। तो आपसे पूछे कर्तव्य कब जोड़े गए, तो 1976 में जोड़े गए थे कर्तव्य। किस समिति की सिफारिशों पर? स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशों पर जोड़े गए थे। कौन सा संविधान संशोधन था? तो बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 में भारतीय संविधान में कर्तव्यों की संख्या जोड़ी गई। आपको यह बताना है कि दसवां कर्तव्य क्या है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, जनता को राज्य के दमनकारी कार्यों से बचने के लिए मौलिक अधिकारों की गारंटी दी गई है। न्यायिक निर्णय भारतीय संविधान खालिस्तान द्वारा परिभाषित शब्द राज्य शब्द के दायरे में विस्तारित करता है। जल्दी से बताएं आप क्या है। ये पूछ रहा है कि राज्य शब्द किस आर्टिकल में है, तो मैं आपको बता दूं आर्टिकल संख्या 12 राज्य शब्द की परिभाषा देता है। आर्टिकल संख्या 13 आपके जुडिशियल रिव्यू की बात करता है। 14 आर्टिकल विधि के समक्ष सभी समान होंगे। 15 आर्टिकल किसी से कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा, याद रखना।
ध्यान रखना, ये आते हैं आपके पार्ट नंबर थ्री में, भारतीय संविधान के पार्ट नंबर थर्ड में। पार्ट नंबर थर्ड में आते हैं आपके बेटा फंडामेंटल राइट, और फंडामेंटल राइट किस देश से लिए गए हैं? यूएसए से लिए गए हैं। आर्टिकल संख्या 12 से लेकर आर्टिकल संख्या 35 तक फंडामेंटल राइट की संख्या यहां पर दी गई है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, कामकाजी महिलाओं के लिए काम करने की परिस्थितियां उपलब्ध कराने के साथ साथ उनके यौन उत्पीड़न की रोकथाम और उसके लिए संगठन में व्यवस्था करने भी शामिल है। यह किस आर्टिकल के अंतर्गत आता है? जल्दी से इस क्वेश्चन का जवाब दें। कौन सा आर्टिकल यह कहता है कि महिलाओं के को काम करने की परिस्थितियां दी जाएगी, उनके यौन उत्पीड़न की रोकथाम के लिए कोई भी संस्था यहां पर कार्य करेगी। यह आर्टिकल संख्या 43 में बोला गया है। बिल्कुल ध्यान रखेंगे। आर्टिकल संख्या 44 में सिविल कोड है, याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे बहुत बढ़िया तरीके से। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, पिचासीवा क्वेश्चन है, अनुच्छेदों का निम्न में से कौन सा समूह भारतीय संविधान में आपातकालीन आपातकालीन प्रावधानों की विशेषता से संबंधित है? देखो, अगर मैं बात करूं आर्टिकल संख्या बावन की, आर्टिकल संख्या छप्पन की, तीन सौ छप्पन की, आर्टिकल संख्या 360 की, तो आर्टिकल संख्या बावन में, तीन सौ बावन में आपकी बेटा आपातकाल दी गई है, आपातकाल, और छप्पन में राष्ट्रीय आपातकाल और साठ में वित्तीय आपातकाल। तो आंसर आ जाएगा आपका तीन सौ बावन से लेकर 360 तक। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, जल्दी से इस क्वेश्चन को जवाब देने की कोशिश करें। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक, जिसे कहा गया कि इंडिया अर्थात भारत राज्यों का एक संघ है, निम्न में से किस विशेषता का उल्लेख करता है कि भारत की ये कौन सी विशेषता है? तो ये भारत की पार्लियामेंट्री या फिर संप्रभुता की विशेषता है बेटा, कि भारत में आर्टिकल्स एक क्या कहता है कि भारत राज्यों का समूह होगा, यानी कि भारत क्या है, राज्यों का एक संघ है, और वो जो राज्य हैं भारत के, वो चाहकर भी भारत से अलग नहीं हो सकते हैं, वो एक समझौते के साथ भारत से नहीं जुड़े हैं। याद रख लेंगे बहुत बढ़िया तरीके से। आगे चलेंगे और ये क्वेश्चन देंगे, मौलिक कर्तव्यों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रीय गान के सम्मान से संबंधित है? देखो आर्टिकल संख्या कौन सा, आर्टिकल संख्या इक्यावन ए में कर्तव्य आते हैं, इक्यावन ए में, और इक्यावन ए का ए, इक्यावन ए का यहां पर इक्यावन ए का ए देखेंगे, ये आपका संबंधित है, ध्यान रखना, याद रखना, इक्यावन ए का ए आपके राष्ट्रीय गान के सम्मान से संबंधित यहां पर है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, जल्दी से इसका जवाब देने की कोशिश करेंगे। राज्य सभी श्रमिकों की आजीविका और सम्मानजनक जीवन स्तर उपलब्ध कराने का प्रयास करेगा। ये कौन से आर्टिकल में दिया गया है कि राज्य जो है वो लेबर वर्कर का ध्यान रखेगा, उनको
वेतन देगा जीने योग्य। यह आर्टिकल संख्या 43 कहता है कि जीने योग्य वेतन और जीने योग्य काम उपलब्ध कराना एक राज्य की जिम्मेवारी यहां पर बनती है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, जल्दी से इस क्वेश्चन का जवाब देने की कोशिश करें। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारतीय संविधान में सहकारी समितियों के प्रावधान से संबंधित है? सहकारी समिति की बात कर रहा है बेटा, ये सहकारी समिति से संबंधित कौन सा आर्टिकल यहां पर आपको देखने को मिलता है? तो मैं आपको बता दूं, ये आर्टिकल संख्या 243 जेड एच से लेकर 243 जेड टी से आपका सहकारी समितियों से संबंधित है। वैसे अगर पंचायतों के बारे में अगर आपसे पूछ ले कि पंचायतें किस आर्टिकल में है, तो आर्टिकल संख्या 243 ए से लेकर दो सौ तैंतालीस, दो सौ तैंतालीस ओ तक यहां पर आपको देखने को मिलेंगी पंचायतें। लेकिन वो सहकारी समितियों के बारे में बात कर रहा है तो आर्टिकल संख्या दो सौ तैंतालीस जेड एच टू, दो सौ तैंतालीस जेड टी तक आपको यहां पर देखने को मिलेंगे। अगला क्वेश्चन यहां पर आपकी स्क्रीन पर ये रहा, जल्दी से इसका जवाब दें। भारतीय सरकार भारतीय संविधान के खालिस्तान के तहत श्रमिकों के लिए मानव गरिमा के अनुकूल जीवन को सुरक्षित करने के लिए अधिनियमित सामाजिक कल्याण और श्रम कानून का पालन सुनिश्चित करने के लिए बाध्य है। तो कौन सा आर्टिकल ये कहता है कि आप सामाजिक कल्याण और श्रम कानूनों का पालन सुनिश्चित करें? जल्दी से इस क्वेश्चन का जवाब दे दें। तो मैं आपको बता रहा हूं आर्टिकल संख्या 21 आपको ये कहता है कि भारतीय संविधान में मानव गरिमा का ध्यान रखा जाएगा, वो बेशक लेबर तबका क्यों ना हो। आर्टिकल संख्या 17 आता है पेपर में, तो बेटा अनटच, अनटचेबिलिटी का जो अंत है वो आर्टिकल संख्या 17 से बैन किया गया है भारत में। आर्टिकल संख्या, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए सर्वोच्च न्यायालय जाने के अधिकार से संबंधित है? देखो, अगर कोई ऐसा कानून सरकार बना दे जिसमें फंडामेंटल राइट को हनन हो, तो आप सीधा कहां जा सकते हो? आर्टिकल संख्या 32 का यूज करके सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो और सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर देगा इसको रद्द करने के लिए या जांचने के लिए। उन ऑर्डर को हम रिट कहते हैं। तो अगर आपसे पूछ ले रिट कौन से आर्टिकल में, आर्टिकल संख्या 32 में। सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं फंडामेंटल राइट अगर छीने जाएं तो कौन से आर्टिकल से? आर्टिकल संख्या 32। याद रखना आर्टिकल संख्या 32 को हमारे भारतीय संविधान का हृदय कहा जाता है। इसके बिना भारतीय संविधान की कल्पना नहीं की जा सकती है। इसमें कितने प्रकार की रिट हैं? इसमें 5 प्रकार की रिट सुप्रीम कोर्ट जारी कर सकता है। अगर हाई कोर्ट की बात करें तो हाई कोर्ट आर्टिकल संख्या 226 का प्रयोग करके रिट जारी कर सकता है, याद रखें। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, पोषण अधिनियम 0 से 6 वर्ष के बच्चों को पोषण स्तर को प्राप्त करने के लिए कार्यक्रम है। भारतीय संविधान निम्न में से कौन सा अनुच्छेद पोषण स्तर को बढ़ाने का प्रावधान करता है? कौन से आर्टिकल में पोषण स्तर बढ़ाने के लिए व्याख्यानित किया गया है? पोषण स्तर बढ़ाने के लिए आर्टिकल संख्या 47 की भारतीय
जो भी होगा भारतीयों के पोषण स्तर में वृद्धि होगी, मादक पदार्थों की रोक पर राज्य नीतियां बनाकर रोक लगा देगा, आर्टिकल संख्या सैंतालीस यहां पर कहता है। अगला क्वेश्चन ये रहा, जल्दी से करने की कोशिश करें। भारतीय संविधान में निम्न में से किस अनुच्छेद में यह विचार है कि चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को किसी भी कारखाने या खान या कोई भी खतरनाक काम करने के लिए नहीं लगाया जाना चाहिए? देखो मैं अगर आपसे बात करूं आर्टिकल संख्या तेईस और चौबीस शोषण के विरुद्ध अधिकार के बारे में बात करते हैं, और अगर पूछा जाए आर्टिकल संख्या तेईस में क्या है तो मानव तस्करी पर बैन लगाया गया है आर्टिकल संख्या तेईस को यूज करके, और आर्टिकल संख्या चौबीस में यह बोला गया है कि कोई भी बच्चा खतरनाक कारखानों में काम नहीं करेगा। तो आर्टिकल संख्या चौबीस इसका बिल्कुल सही, बिल्कुल राइट आंसर यहां पर बेटा होने वाला है। अगला क्वेश्चन करने हैं आपकी स्क्रीन पर यह रहा, भारतीय संविधान निम्न में से कौन से अनुच्छेद नागरिकता से संबंधित हैं? देखो अगर मैं आपसे बात करूं भारतीय संविधान का भाग नंबर एक राज्य क्षेत्र की बात करता है, भाग नंबर जो दो है भारतीय संविधान का वो नागरिकता की बात करता है बेटा। याद रखेंगे भाग नंबर दो जो नागरिकता की बात करता है कि भारत में कैसी नागरिकता है, तो भारत में सिंगल सिटीजन यानी कि एकल नागरिकता का प्रावधान है। और भारत में नागरिकता कहाँ से ली गई है? भारत की नागरिकता की प्रेरणा ब्रिटेन से ली गई है। आर्टिकल संख्या अगर ध्यान रखेंगे आर्टिकल संख्या पाँच से ग्यारह जो है भाग नंबर दो में आता है, नागरिकता से संबंधित है, तो बी बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर रहने वाला है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा कि जो के ए नजीम का केस था वो कौन से अनुच्छेद के उल्लंघन से संबंधित है? के एम नज-, नजीम, तो आर्टिकल संख्या बाव-, इक्कीस जीने की आज़ादी, इससे संबंधित वो केस यहाँ पर देखने को मिला था। अगला क्वेश्चन है छियानवेवां क्वेश्चन है, बिल्कुल सही है। भारतीय संविधान के किस भाग में संघीय कार्यपालिका का प्रावधान है? देखो यूनियन की बात हो गई तो यूनियन आता है सिक्स में, सॉरी फाइव में आता है, यूनियन फाइव पार्ट में आता है, तो भाग नंबर पाँच इससे सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, भारतीय मौलिक कर्तव्य को भारतीय संविधान की किस भाग नंबर तीन में रखा गया है? क्योंकि भाग नंबर तीन है। हाँ, ये बोल रहा है कि डीपीएसपी को हमने फंडामेंटल राइट में ही क्यों नहीं रख दिया हो, उनसे अलग क्यों रखा? इसलिए रखा क्योंकि जो भाग नंबर तीन है वो बेटा क्या है यहाँ पर वाद योग्य है, जबकि डीपीएसपी और कर्तव्य ये वाद योग्य नहीं है, यानी कि आप फंडामेंटल राइट का अगर कोई भी हनन करेगा आप सुप्रीम कोर्ट या फिर कोर्ट जा सकते हैं, लेकिन डीपीएसपी को मनवाने के लिए आप कोर्ट नहीं जा सकते हैं, कर्तव्य को मनवाने के लिए आप कोर्ट नहीं जा सकते हैं। इसीलिए इन दोनों चीज़ों को हमने भाग नंबर तीन यानी कि फंडामेंटल राइट के साथ नहीं रखा है, याद रखना। उसके बाद अट्ठानवेवां क्वेश्चन क्या कहता है, भारतीय संविधान निम्न में से कौन सा अनुच्छेद भारत की द्विसदनीय संसद का प्रावधान करता है? देखो अगर आपसे पूछे भारत की संसद है कैसी, बिकामेरल संसद है। बिकामेरल संसद मतलब इसमें दो हाउस हैं, एक अपर हाउस है तो एक लोअर हाउस है। अपर हाउस को राज्यसभा कहते हैं, लोअर हाउस को लोकसभा कहते हैं, याद रखना। आर्टिकल संख्या 79 भारत के संविधान,
भारत के संसद के बारे में बात करता है और बताता है कि संसद तीन चीज़ों से मिलकर बनती है। पहली चीज़ है इसमें प्रेसिडेंट, दूसरी चीज़ इसमें है राज्यसभा और तीसरी चीज़ इसमें क्या है, लोकसभा। याद रखना आर्टिकल संख्या 79 भारतीय संसद के बारे में जानकारी देता है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, जल्दी से बताएं, अनुच्छेद 172 के अनुसार किसी राज्य खालिस्तान भंग नहीं हो सकती है। देखो कौन सी चीज भंग नहीं हो सकती है, आज विधानसभा या फिर विधान परिषद या फिर लोकसभा। देखो राज्य के बारे में पूछा तो लोकसभा तो सेंटर का है, ये दोनों ऑप्शन हो नहीं सकते। विधानसभा जो होती है वो तो पाँच साल में भंग हो जाती है। आंसर क्या रहेगा, विधान परिषद कभी भंग नहीं की जा सकती है। राज्यों में विधान परिषद भंग नहीं की जा सकती। अगर सेंटर में पूछे तो राज्यसभा कभी भी भंग नहीं की जा सकती है, याद रखना, ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन आज की स्क्रीन का, भारतीय संविधान में आर्टिकल संख्या जो 323 है वो किस बारे में बात करता है? तो मैं आपको बता दूं आर्टिकल संख्या 323 में यूपीएसपी, यूपीएससी आता है और यूपीएससी के जो फंक्शंस हैं, जो, सॉरी, जो रिपोर्ट्स हैं वो रिपोर्ट आती हैं आर्टिकल संख्या 323 में। तो यूपीएससी की जो रिपोर्ट है वो रिपोर्ट आर्टिकल संख्या 323 में आते हैं। आज की वीडियो आपको कैसी लगी? हमने पिनेकल के polity के 100 क्वेश्चन कर लिए हैं बेटा, लगभग इसमें 400 से साढ़े, तो साढ़े चार सौ से साढ़े चार सौ क्वेश्चन है, साढ़े चार सौ क्वेश्चन यहाँ पर हैं पूरी polity पिनेकल में, और मैंने लगभग आपको 100 करा दिए हैं, साढ़े तीन सौ क्वेश्चन बाकी हैं, उनको भी मैं जल्द ही आपको कराने वाला हूँ। तो I hope आपको ये सारी चीज़ें अच्छी लग रही होंगी। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।
Hello friends, welcome in our channel. मैं हूं आपका दोस्त govind sir। जैसे कि आपको पता है कि पिनेकल के जनरल स्टडी की जो ये किताब है पैंसठ सौ प्लस टीसीएस एमसीक्यू, इसमें हम polity पढ़ रहे हैं। polity में हमने लगभग लगभग 100 क्वेश्चन कर लिए हैं। आने वाली वीडियो में मैं आपको polity के सारे एमसीक्यू करा दूंगा, जो लेटेस्ट पूछे गए हैं उनसे जितनी समझ बनती है मैं वो करा दूंगा। आप जल्दी से पिनेकल की किताब खरीद लें, जाकर ऑनलाइन मिलती है और बहुत सारे बुक स्टोर पर भी ये किताब उपलब्ध है। एक नंबर की किताब है मेरे भाई। आगे पढ़ते हैं आज की क्लास polity. polity में हम पढ़ रहे हैं आर्टिकल्स के बारे में। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लगा रहा हूं। पहला क्वेश्चन क्या कहता है, जल्दी से इसको करने की कोशिश आप लोग करेंगे कि पहला क्वेश्चन कह क्या रहा है, पहले क्वेश्चन से कितनी समझ आती है। तो जल्दी जल्दी से एक बार बात बता दें कि पहला क्वेश्चन क्या आपको बोल रहा है। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर आप, आप लोग कमेंट बॉक्स में जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर दे देंगे। क्या क्या आंसर है। भारतीय संविधान में मूलतः कितने अनुच्छेद थे? देखो अगर बात करें ना भारतीय संविधान की, तो भारतीय संविधान बना कब? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, और ये लागू हुआ था 1950 को। 26 जनवरी 1950 को ये लागू हुआ था। और मूलतः इसमें जो अनुच्छेद थे, जो आर्टिकल्स थे वो थे तीन सौ पचानवे। अगर आपसे पूछ ले कि इसमें अनुसूची उस समय कितनी थी, आठ, और अगर आपसे पूछ ले तो इसमें भाग कितने थे तो भाग बाईस थे। यहाँ पर आपसे आर्टिकल पूछा तो आर्टिकल तीन सौ पचानवे यानी कि ए नंबर बिल्कुल सही यहाँ पर आंसर रहने वाला है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, जल्दी से उस क्वेश्चन को करने की कोशिश करें। बेटा ये सारे के सारे क्वेश्चन कहीं ना कहीं पूछे गए हैं या कहीं ना कहीं पूछे जाएंगे, तो जल्दी से बताएं। दो हज़ार तेईस का क्वेश्चन है, जल्दी से इस क्वेश्चन को पढ़ें और इस क्वेश्चन का जवाब देने की कोशिश आप लोग करेंगे। तो जल्दी बता दें बेटा, भारतीय संविधान में कौन सा अनुच्छेद सर्वोच्चम न्यायालय को अपने स्वयं के निर्णय या आदेशों को समीक्षा का अधिकार देता है? देखो जो आपका सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट जो है वो अपने आदेशों को रिपीट कर सकता है या फिर उनका रिव्यू कर सकता है या फिर अपने ही आदेशों को पलट सकता है। ये कौन सा अनुच्छेद कहता है, ये बोल रहा है। तो मैं अगर आपसे बता दूं आर्टिकल संख्या एक सौ सैंतीस जो है बेटा वो आपको ये बताता है कि जो सर्वोच्च न्यायालय है वो अपने स्वयं के निर्णय या आदेशों की समीक्षा करने का अधिकार रखता है। याद रखना, ध्यान रखना, आर्टिकल संख्या एक सौ सैंतीस ऐसा कहता है। उसके बाद जल्दी से मेरे को बता दें, जल्दी से ये वाला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपको जल्दी से आप बता दें। एक सौ तीनवां क्वेश्चन है, पढ़ लें और इस क्वेश्चन का जवाब देने की कोशिश करें। भारतीय संविधान में कौन सा अनुच्छेद संसद को अपने द्वारा बनाए गए कानूनों के बेहतर प्रशासन के लिए अतिरिक्त अदालतों, अदालतों को स्थापित करने की शक्ति देता है? यानी कि जो संसद होता है वो अपने प्रशासन को चलाने के लिए एडिशनल जो है कोर्ट्स है उनको बना सकता है, उनके बारे में विचार कर सकता है। ये कौन सा आर्टिकल कहता है? तो मैं आपको बता दूं आर्टिकल संख्या दो सौ सैंतालीस इसका सही आंसर है कि दो सौ सैंतालीस आर्टिकल के अनुसार संसद जो है अपने द्वारा बनाए गए कानूनों को बेहतर प्रशासन के लिए अतिरिक्त अदालतें स्थापित कर सकता है। याद रखना, अगर आपसे पूछ ले संसद किस आर्टिकल में आता है, संसद आर्टिकल संख्या 79 में आता है। संसद के कितने पार्ट होते हैं? तीन पार्ट होते हैं। वो तीन पार्ट कौन से हैं? आपका प्रेसिडेंट है, आपका राज्यसभा है और आपका लोकसभा है। ये तीन पार्ट होते हैं, ये तीन ऑर्गन होते हैं आपके पार्लियामेंट के। आर्टिकल संख्या 79 और इस इस क्वेश्चन का आंसर है आर्टिकल संख्या 247 यानी कि दो सौ सैंतालीस। अगला क्वेश्चन करने की कोशिश करो लाडू जल्दी से, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, आपकी स्क्रीन पर लगा रहा हूं। भारतीय संविधान में कौन सा अनुच्छेद राज्य द्वारा वित्त पोषित किसी भी शिक्षण संस्थान में धार्मिक शिक्षा को प्रतिबाधित करता है? यानी कि इस क्वेश्चन का मतलब यह है कि किसी भी सरकारी संस्था में कोई भी धर्म की शिक्षा नहीं दी जाएगी। तो कौन सा आर्टिकल ऐसा कहता है? देखो मैं आपसे बात बताऊं, जो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है वो आर्टिकल संख्या 25 से लेकर आर्टिकल संख्या 28 तक होता है। याद रखने, आर्टिकल संख्या 25 में है आप किसी भी धर्म को अपना सकते हैं, किसी भी धर्म का प्रचार प्रचार कर सकते हैं और उस धर्म के प्रति आचरण कर सकते हैं, व्यवहार कर सकते हैं। आर्टिकल संख्या 25 कहता है। आर्टिकल संख्या 26 क्या कहता है ये जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में बताएं। आर्टिकल संख्या 27 क्या कहता है कि आप कोई भी संस्था खोलें अपने धर्म को प्रचारित करने के लिए, उस पर कोई भी टैक्स नहीं लिया जाएगा। 26 में वो संस्था खोलने का जिक्र किया गया है। और 28 में क्या कहा गया है कि कोई भी सरकारी संस्था जो होगी उसमें किसी भी विशेष धर्म की जो है वो शिक्षा है वो नहीं दी जाएगी। तो इस क्वेश्चन का आंसर 28 है। 104 क्वेश्चन हो गए हैं बेटा, बहुत बढ़िया तरीके से हम पढ़ रहे हैं। जल्दी से लगभग 400 क्वेश्चन polity के मैं कराने वाला हूं अलग-अलग वीडियो में। तो अगर ये चैनल पसंद आ रहा है, अगर ये मेरी प्रयास पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आप कहां से मुझे देख रहे हैं ये भी ज़रूर बता दें बेटा कि मैं वहां से देख रहा हूं। सर, भारतीय संविधान में कौन सा अनुच्छेद लोक सेवा आयोग के सदस्यों को हटाने और उनके सस्पेंशन से या निलंबन से संबंधित है? लोक सेवा आयोग यानी कि आपसे पूछ रहा है लोक सेवा आयोग यानी कि पब्लिक सर्विस कमीशन के जो मेंबर होते हैं उनको हटाने का कौन सा अनुच्छेद यहाँ पर दिया गया है। तो आर्टिकल संख्या मैं आपको बता दूं, आर्टिकल संख्या 317 ये कहता है कि कैसे हटाए जाएंगे आपके यूपीएससी के सदस्य, ध्यान रखेंगे, याद रखेंगे। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, जल्दी से इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करें बेटा। भारतीय संविधान के किस भाग में राज्य विधानमंडल के संगठन, संरचना और शक्तियों का वर्णन है? जल्दी से बताने की कोशिश करेंगे कि कौन से भाग में राज्य विधानमंडल के सदस्य, सॉरी, संगठन, संरचना और शक्तियों का वर्णन है, ये आप जल्दी से बताएं। देखो मेरी बात सुनो, आर्ट, भाग नंबर एक पूछ ले तो इसमें राज्य क्षेत्र के बारे में बात करता है, भाग नंबर दो पूछ ले नागरिकता के बारे में बात करता है, भाग नंबर तीन पूछ ले तो ये आपसे फंडामेंटल राइट के बारे में बात करता है, चौथा पूछ ले तो ये आपके डीपीएसपी के बारे में बात करता है, फोर ए पूछ ले तो ये आपके मौलिक कर्तव्यों से आधारित है, पांच पूछ ले तो पांच यूनियन से आधारित है, और छठा भाग जो है भारतीय संविधान का वो आपके राज्य यानी कि स्टेट प्रशासन के बारे में बताता है, तो छठा इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि बी पार्ट इसका बिल्कुल सही है। ये जो छठा आर्टिकल है ये आपका ध्यान रखेंगे, याद रखेंगे। सिक्स जो भाग है, सॉरी सिक्स जो भाग है वो राज्य विधानमंडल की संगठन, संरचना और शक्तियों का वर्णन करता है। जो राज्य, राज्य विधानमंडल है वो आर्टिकल संख्या 168 से लेकर आर्टिकल संख्या 168 से लेकर 212 तक है। तो अगर आपसे पूछ ले विधानमंडल किस आर्टिकल में आता है तो 168 से लेकर 212 आर्टिकल तक आता है, ध्यान रखेंगे, याद रख लेंगे। उसके बाद अगला है सातवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लगा रहा हूं लाडू, इसको करने की कोशिश करना। भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद यह प्रावधान करता है कि दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के लिए एक विधानसभा होगी? आप सबको पता है, जल्दी से बताने की कोशिश करेंगे कि कौन सा आर्टिकल यह कहता है कि दिल्ली में एक विधानसभा बनाई जाएगी।
जल्दी से बता देंगे बहुत बढ़िया तरीके से। देखो मैं अगर बात करूं तो भारत में यूटी यानी कि यूनाइट यूनियन टेरिटरी जो है वो भारत में आपको पता ही है कितनी है, वो कमेंट बॉक्स में आप बता दें। लेकिन उनमें से तीन यूटी ऐसी हैं जिनमें विधान सभा या विधान मंडल का प्रावधान है। याद रखेंगे कौन कौन सी है, दिल्ली है एक तो, एक पादुचेरी है और एक जम्मू कश्मीर है। ये तीन यूटी ऐसी हैं सभी में से जिनमें विधान सभा है, और ये विधानसभा दिल्ली के लिए पूछ रहा है तो दिल्ली में आर्टिकल संख्या दो सौ उनतालीस यूज होता है। आर्टिकल संख्या दो सौ उनतालीस ए के अनुसार दिल्ली में एक विधानसभा होगी। इस बात की चर्चा आपके दिमाग में होनी चाहिए, होनी चाहिए। दिल्ली भारत की राजधानी घोषित हुई उन्नीस सौ ग्यारह में और बनी थी उन्नीस सौ बारह में। याद रखना दिल्ली से पहले भारत की राजधानी क्या थी, ये आप कमेंट बॉक्स में जल्दी से मेरे को बता दें। बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ रहे हैं हम लोग, एक सौ आठवें क्वेश्चन पर जा पहुंचे हैं। एक सौ आठ क्वेश्चन कर लिए हमने। इस क्वेश्चन को पढ़ें और जवाब देने की कोशिश करेंगे बेटा। मई दो हज़ार तेईस में भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने युगलों को भारतीय संविधान के खालिस्तान के अंतर्गत विवाह के असाध्य रूप से टूटने के आधार पर तलाक देने का अधिकार दिया है। तो कौन सा अधिकार और कौन से आर्टिकल के तहत, सॉरी ये थोड़ा सा, हाँ अभी चलेंगे, जल्दी से बताओ दो हज़ार तेईस में कौन सा यहाँ पर फैसला है, वो फैसला बना, जल्दी से आप बताने की कोशिश करेंगे। बहुत बढ़िया तरीके से पूरा क्वेश्चन दिखाई नहीं दे रहा है। एक सौ आठवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन आर्टिकल संख्या एक सौ बयालीस ये कहता है कि विवाह के असाध्य टूटने से आधार पर तलाक कैसे दिया जाएगा। तो याद रखना एक सौ बयालीस आर्टिकल पूछा गया है, करंट में उस समय होगा। अगला क्वेश्चन दो हज़ार तेईस का है, एमटीएस दो हज़ार तेईस मॉर्निंग शिफ्ट का है। निम्नलिखित में से क्या भारत के संविधान में संघ सूची के अंतर्गत आता है? संघ सूची के अंतर्गत कौन सी चीज आती है इनमें से, जल्दी से बताने की कोशिश करेंगे। देखो अगर बात करें भारतीय संविधान में अनुसूचियों की संख्या कितनी है, बारह। उनमें से सातवीं अनुसूची में केंद्र तथा राज्यों की शक्तियों का बंटवारा दिया गया है। केंद्र तथा राज्यों की शक्तियों का बंटवारा हमने एक लिस्ट बना कर कर रखा है। वो लिस्ट तीन प्रकार की है। कितने प्रकार की हैं? तीन। पहली यूनियन लिस्ट है, दूसरी स्टेट लिस्ट है और तीसरी कॉन्करेंट लिस्ट है। यानी कि यूनियन लिस्ट वो लिस्ट है जिस पर आपका यूनियन कानून बना सकता है, स्टेट लिस्ट वो लिस्ट है जिस पर सिर्फ राज्य कानून बना सकता है, और कॉन्करेंट लिस्ट वो लिस्ट है जिसमें आपके दोनों कानून बना सकते हैं। अगर आपसे मैं बात करूं यूनियन लिस्ट में कितने यूनियन लिस्ट के अंदर कितने आपके सब्जेक्ट हैं, सौ सब्जेक्ट यहाँ पर दिए गए हैं। और अगर मैं स्टेट लिस्ट की बात करूं इसमें आपके इकसठ विषय दिए गए हैं और कॉन्करेंट लिस्ट में आपके बावन विषय दिए गए हैं। इस बात की चर्चा आपके दिमाग में आनी चाहिए। इनमें से कौन सा है जो संघ सूची यानी कि यूनियन लिस्ट का भाग है, तो मैं आपको बता दूं कौन सा यहाँ पर रहने वाला है। तो आप जल्दी से मेरे को बताएं कौन सा यहाँ पर रहने वाला है।
तो यहाँ पर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, एक्सट्रेडिशन, यानी कि यही सही आंसर यहाँ पर लग रहा है। तो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, जल्दी से 110वां क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के संविधान की आठवीं अनुसूची के अनुसार भारत में कितनी भाषाएं हैं? ये आपको बताना कि भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची में भाषाएं आती हैं, तब आंसर हो जाएगा आठवीं अनुसूची में। कितनी भाषाएं आती हैं तो आंसर आ जाएगा 22 भाषाएं। पहले कितनी भाषाएं थी, आंसर आ जाएगा 14 भाषाएं। कितनी भाषाएं बाद में जोड़ी गई, 8 भाषाएं बाद में जोड़ी गई थी, याद रख लेंगे क्या, बिल्कुल बहुत बढ़िया तरीके से। तो आज कितनी भाषाएं हैं, 22 भाषाएं आपके संविधान में यहाँ पर दी जाती हैं, याद रख लेंगे बिल्कुल बहुत बढ़िया तरीके से, आपको याद रखना रखना पड़ेगा। बहुत बढ़िया, चलो अगला क्वेश्चन कर दो। बेहतरीन क्वेश्चन है जो आपके पेपर में आने वाले क्वेश्चन है, वो सीरीज है। भारतीय संविधान में कौन सा अनुच्छेद अपने धर्म विशेषक कार्यों का प्रबंधन करने के लिए आपको आज़ादी प्रदान करता है? कौन सा आर्टिकल ऐसा है जो ये कहता है कि आप अपने धर्म को प्रचारित करने के लिए उसका मैनेजमेंट कर सकते हैं, अपने धर्म को प्रचारित करने के लिए। देखो मैंने आपको बताया था कि जो धार्मिक चीज़ें हैं वो आर्टिकल संख्या 25 से आर्टिकल संख्या 28 तक आती हैं, तो ये भी 28 में नहीं, ये भी 28 में नहीं, ये भी 28 और 25 के बीच में नहीं, एक ही आर्टिकल 28 और 25 के बीच में 26, यानी कि 26वां आर्टिकल ये कहता है कि आप अपने धर्म को विषयक कार्यों के प्रबंधन के लिए आज़ाद हैं भारत में। याद रखने, आप कोई संस्था खोल सकते हैं उसको प्रचार करने के लिए। आर्टिकल संख्या 26 ये कहता है। 112वां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लगा रहा हूं बेटा, जल्दी से करने की कोशिश करेंगे बहुत बढ़िया तरीके से। जल्दी, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के स्थान से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? जल्दी से आपको बताना है, प्रोविजन दिए गए हैं सुप्रीम कोर्ट के, वो किस आर्टिकल में दिए गए हैं? प्रोविजन आर्टिकल संख्या कौन सा है, जल्दी से बताने की कोशिश करेंगे। 112वां क्वेश्चन, 130 आर्टिकल जो बेटा आपको दिया गया है इसमें आपके प्रोविजन दिए हैं सुप्रीम कोर्ट के कार्यों से संबंधित। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, 113वां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से अनुच्छेद में भारत के महान्यायवादी का प्रावधान है? कौन सा अनुच्छेद भारत के महान्यायवादी के बारे में सोचता है, ये आपको जल्दी से मेरे को बताना है। तो आंसर आएगा आपका बहुत बढ़िया तरीके से आर्टिकल संख्या 76, महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल जो होता है भारत सरकार का सबसे बड़ा वकील होता है, ये याद रखना। इसको अपॉइंट कौन करता है? राष्ट्रपति अपॉइंट करता है। ये कितने साल तक रहता है? तो राष्ट्रपति की मर्जी पर ये रहता है, प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट रहता है। अगला आर्टिकल संख्या 76 हो गया है। उसके बाद अगला क्वेश्चन करने की कोशिश करो। 114वां क्वेश्चन बिल्कुल बहुत बढ़िया तरीके से आपको आना चाहिए, ये क्वेश्चन पेपर में आएगा। भारतीय संविधान का भाग एक्स वी आई संबंधित है, किस चीज से संबंधित है? एक्स वी आई. जल्दी से बहुत बढ़िया तरीके से इसका आंसर देंगे, बहुत ही शानदार।
देखो आर्टिकल भाग नंबर 16 पूछ रहा है आपसे, अगर भाग नंबर 16 पूछे तो ये इसमें आते हैं बी, यानी कि कुछ वर्गों से संबंधित है, विशेष प्रावधान इसमें आते हैं। अगर आपसे पूछ ले चुनाव आयोग कौन से भाग में आता है तो आंसर आएगा 15वें भाग में। अगर आपसे संशोधन पूछ ले तो ये आता है 20वें भाग में। इस बात की चर्चा आपको आनी चाहिए, 20वें भाग में आता है आपका कौन सा संशोधन आता है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेंगे बहुत बढ़िया तरीके से। भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का प्रावधान करता है? राष्ट्रीय अनुसूचित जाति के प्रावधान कौन सा आर्टिकल करता है, इसको बताएं। देखो मैं अगर आपसे बता दूं जो आपका एनएसटी है वो आर्टिकल जो जोड़ा गया था वो 2023 में जोड़, सॉरी 2003 में जोड़ा गया था। नवासीवां संविधान संशोधन भारत में हुआ है। और उसके बाद अगर आर्टिकल पूछ ले तो 338 ए इसका प्रॉपर आंसर है, लेकिन यहाँ पर 338 दिया गया है, तो बिल्कुल बहुत बढ़िया तरीके से इसको सीख रहे होंगे। तो अनुसूचित जनजाति आयोग आपका कौन से आर्टिकल में है, ये आंसर आपका रह जाएगा 338। अगला क्वेश्चन पढ़ें और ध्यान से करें। 2023 लेटेस्ट क्वेश्चन करा रहा हूं बेटा सारे के सारे, जल्दी से आंसर आपने पढ़ लिया होगा या आंसर दे दिया होगा। वित्तीय वर्ष 2022-23 के सेवाओं के लिए भारत की संचित निधि से कुछ निश्चित निधि के भुगतान से अधिकृत करने के लिए 2022 में संसद में कौन सा विधेयक पास किया गया है? जल्दी से आप इस विधेयक का नाम बता दें कि ये कौन सा विधेयक यहाँ पर है जो 2022 और 23 में पास किया गया था कि सरकार जो है संचित निधि से कुछ पैसा यूज करने के लिए निकाल सकती है। तो इस विधेयक का नाम था विनियोग, विनियोग विधेयक, याद रख लेंगे विनियोग विधेयक इसका सही आंसर यहाँ पर रहने वाला है। 170वां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लगा रहा हूं बेटा, जल्दी से इसको करने की कोशिश करें, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, इससे बढ़िया क्वेश्चन आज तक नहीं पूछा। भारतीय संविधान के किस भाग में नगर पालिकाओं का उल्लेख है? नगर पालिकाओं का उल्लेख है, जल्दी से आप बता दें नगर पालिकाओं का। देखो अगर आपसे पंचायतें पूछे तो भाग नंबर 9 में है, नगर पालिकाएं पूछे तो भाग नंबर 9 ए में है, याद रख लेंगे। तो भाग नंबर 9 ए कौन सा है, तो part number X I, I X A, ये आपका हो जाएगा कौन सा भाग हो जाएगा, भाग नंबर नाइन ए आपका किस चीज़ के नगर पालिकाओं के उल्लेख की बात करता है। जो नगर पालिकाएं होती हैं, अगर मैं आपसे पूछूं तो नगर पालिकाएं आर्टिकल संख्या तीन सौ, सॉरी, दो सौ तैंतालीस पी से लेकर दो सौ तैंतालीस पी से लेकर दो सौ तैंतालीस जेड जी तक आती हैं, याद रखना, ध्यान रखना। और आखिर नगर पालिकाएं कितने विषयों पर कानून बना सकती हैं, 18 विषयों पर कानून बना सकती हैं। और नगर पालिकाओं को आपके चौहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा जोड़ा गया था। इस बात की चर्चा आपके दिमाग में होनी ही होनी चाहिए। अगला है एक सौ अठारहवां क्वेश्चन लगा रहा हूं आपकी स्क्रीन पर, जल्दी से जवाब देने की कोशिश करें कि भारतीय संविधान का कौन सा भाग जो है वो आपके यूनियन टेरिटरीज की बात करता है। देखो छह तक मैं बता चुका हूं आपसे। पहले भाग में क्या है आपका राज्य क्षेत्र, दूसरे में आपका क्या नागरिकता, तीसरे में आपका मौलिक अधिकार है, चौथे में आपका डीपीएसपी है, फोर ए में आपका क्या है, फोर ए में आपका कर्तव्य है, पांचवें में आपका यूनियन है, छठे में आपकी क्या है स्टेट सरकारें हैं, सातवां भाग जो है डिलीट कर दिया गया भारतीय संविधान से, और आठ UT UT eight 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 UT, यानी कि यूटी आती हैं जो भाग नंबर एट में आती हैं। इस बात की चर्चा आपको आनी चाहिए। तो पांचवा और पांच के बाद तीन यानी कि डी यानी कि आठवां भाग यूनियन टेरिटरीज की बात करता है। याद हो जाएंगे क्या? बिल्कुल बहुत बढ़िया तरीके से याद हो जाने चाहिए। ये क्वेश्चन करो, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, जल्दी से इसको आंसर करें। भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद में उल्लेख किया गया कि बाहरी आक्रमण पर आंतरिक अशांति में राज्य की रक्षा करने का अधिकार या कर्तव्य केंद्र सरकार राज्य की रक्षा करेगा जब भी कोई आपातकालीन स्थिति बनेगी? ये कौन सा आर्टिकल कहता है? जल्दी से इसका जवाब आप दे देंगे। तो आर्टिकल संख्या अगर मैं आपसे पूछूं तो आर्टिकल संख्या 355 ये कहता है कि कभी भी भारत में अशांति फैल जाए, भारत में कोई बाहरी देश आक्रमण कर दे, जो केंद्र होगा वो केंद्र राज्यों की रक्षा करेगा, ये केंद्र का कर्तव्य है। 355 आर्टिकल बिल्कुल बहुत बढ़िया आर्टिकल है, याद रखना, कई बार पेपर में टपका है। हो जाएगा क्या? बिल्कुल बहुत बढ़िया तरीके से होना चाहिए। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद का संबंध भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक की संपरीक्षा प्रतिवेदन से संबंधित है? यानी कि वो जो रिपोर्ट पेश करता है वो रिपोर्ट कौन से आर्टिकल में आती है? तो याद रखना रिपोर्ट जो होती है वो आपकी आती है एक सौ इक्यावन आर्टिकल में। अगर आपसे पूछ ले कैग के कर्तव्य किस आर्टिकल में आते हैं तो एक सौ उनचास में कर्तव्य आते हैं, लेकिन एक सौ इक्यावन में जो कैग होता है वो अपनी रिपोर्ट पेश करता है, वो रिपोर्ट एक सौ इक्यावन में आती है। ये रिपोर्ट किसको देता है? ये रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपता है और राष्ट्रपति इसको संसद में रखवाते हैं। इस बात की चर्चा ध्यान रखना। जो कैग होता है भारत में जो खर्चा होता है पूरे भारत में, उसकी रिपोर्ट बनाने का काम कैग डिपार्टमेंट का होता है। और भारत में कैग फिलहाल कौन है, ये कमेंट बॉक्स में आप बताएं कि कौन व्यक्ति कैग के पोस्ट पर फिलहाल भारत में है। कौन सा 120वां क्वेश्चन हो गया बेटा, 121वां क्वेश्चन हम ले रहे हैं। 121वां क्वेश्चन आपके पेपर में टपकेगा बहुत बढ़िया तरीके से। भारतीय संविधान निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में भारत के राष्ट्रपति पर महाअभियोग की प्रक्रिया चलाई जाती है? देखो, अगर भारतीय जो राष्ट्रपति है वो संविधान का पालन ना करे तो उसको हटाने के लिए एक प्रोसेस होता है। उस प्रोसेस को या तो हम क्या कहते हैं, इंपीचमेंट कहते हैं, या फिर हिंदी में महाअभियोग कहते हैं, या आर्टिकल संख्या इकसठ के अनुसार ऐसा चलाया जाता है। तो अगर आपसे पूछे भारत का राष्ट्रपति किस प्रक्रिया से हटाया जाता है, किस प्रोसेस से हटाया जाता है, तो आंसर आएगा महाअभियोग, और महाअभियोग आर्टिकल संख्या इकसठ के तहत प्रयोग किया जाता है। याद रखने योग्य बातें हैं। अगर आर्टिकल संख्या साठ पूछ ले तो शपथ, राष्ट्रपति की शपथ दिलाता है आपका चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, याद रख लेंगे, ध्यान रख लेंगे। आर्टिकल संख्या उनसठ अगर आपसे पूछ ले, जो राष्ट्रपति होगा वो किसी भी संसद के किसी भी हाउस का सदस्य नहीं होना चाहिए, याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे। तीन आर्टिकल पेपर में आते ही आते हैं।
अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यसभा की संरचना के बारे में संबंधित है? जल्दी से क्वेश्चन को बताने की कोशिश करेंगे, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत शानदार आता है पेपर में। देखो अगर आपसे पूछ ले संसद की इस आर्टिकल में 79 में, और संसद के तीन भाग होते हैं, एक तो प्रेसिडेंट होता है, एक राज्यसभा होता है और एक लोकसभा होता है। याद रखेंगे आपसे राज्यसभा के गठन के बारे में, उसकी संरचना के बारे में अगर पूछे तो आर्टिकल संख्या अस्सी इसके सही जवाब में आएगा। ध्यान रखेंगे आर्टिकल संख्या अस्सी राज्यसभा की संरचना से संबंधित है। आर्टिकल संख्या बारह की बात करें तो ये राज्यसभा की परिभाषा देता है कि राज्य शब्द क्या होगा। आर्टिकल संख्या इक्यावन की देखें तो इसमें फंडामेंटल ड्यूटीज आती हैं, इस बात की चर्चा आपके दिमाग में होनी चाहिए। ये तीनों आंसर आ जाते हैं कई बार पेपर में। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारत में जो central bureau of intelligence central bureau of intelligence and investigation है, ये कौन सी सूची का विषय है, ये आपसे पूछ रहा है। सेंट्रल इन्वेस्टिगेशन, बेटा सेंट्रल ही आ गया, यानी कि सेंट्रल मतलब सेंट्रल लेवल पर ये यूनियन लिस्ट का भाग होता है। आप जल्दी से बताएँ यूनियन लिस्ट में कितने विषय दिए गए हैं। अगला क्वेश्चन है आज का 124वां क्वेश्चन, बेहतरीन क्वेश्चन है सारे। भारत राज्य लोक सेवा आयोग कौन सी सूची के अंतर्गत आता है? राज्य की बात हुई तो राज्य लोक सेवा आयोग जो होगा आपका स्टेट लिस्ट का विषय होगा, आप ये तो सीधा ही कर सकते थे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन ये रहा कि पांचवी अनुसूची में क्या आता है, ये जल्दी से आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का आंसर आपको देना है। तो कमेंट बॉक्स में लास्ट क्वेश्चन छोड़ रहा हूं बेटा, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान की पांचवी अनुसूची में क्या आता है, तो मैं आपको बता के ही जाता हूं। पांचवी अनुसूची में आता है अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित जनजातियों से संबंधित प्रावधान आते हैं। इस बात की चर्चा दिमाग में आनी ही आनी चाहिए। तो हो जाएगा। भाषाएं कौन से भाग में आती हैं ये आप कमेंट बॉक्स में, सॉरी भाषाएं किस अनुसूची में आती हैं ये आप कमेंट बॉक्स में जरूर से भी जरूर लिखकर भेज देंगे। तो बेटा आज की क्लास में हमने करने की कोशिश की है वो पच्चीस क्वेश्चन जो हमारे पेपर में सीधा आते हैं, वो पच्चीस क्वेश्चन जो पिनेकल के जो राइटर है उन्होंने लिख दिए, वो पच्चीस क्वेश्चन जो एसएससी ने बार-बार पूछे, वो पच्चीस क्वेश्चन जो आपके आने वाले कहीं ना कहीं पेपर में टपकेंगे। बेटा आज की क्लास में यही तो करना है, आज की क्लास में यही तो हमने किया है। तो जितने भी बच्चे पढ़ रहे हैं उनको मेरा बहुत बहुत धन्यवाद। आप कमेंट जरूर कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।